Welcome students, myself Ravikant, chemistry educator, offline centre Unacademy Janakpuri. तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हमने एक सीरीज ऑनलाइन में स्टार्ट की है जिसके अंदर हम लोग concept box, one shot and PYQ of different different chapters discuss करेंगे और एक सीक्वेंस मोड में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आपके लिए आज Chemistry में वन शॉट में जो मैं चैप्टर लेकर आ रहा हूं that is very important, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को बहुत सारी प्रॉब्लम रहती है, that is some basic concept. मुझे लगता है कि इस चैप्टर के अंदर mole concept के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं और कंफर्म है एक से दो क्वेश्चंस NEET में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है इस चैप्टर को आप अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे। और सबसे जरूरी बात, ये चैप्टर थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो अगर बीच में थक जाओ तो आप पॉज लीजिए और उसके बाद फिर कंटिन्यू कर दीजिए। जो भी मैं न्यूमेरिकल, जो भी मैं टॉपिक, जो भी मैं क्वेश्चंस क्लास में डिस्कस करूंगा, आपने उसको प्रैक्टिस करना है, अच्छे तरीके से समझना है। ठीक है, तो let's start the chapter some basic concept of chemistry. ठीक है, अब देखिए इस चैप्टर के अंदर बहुत सारी चीजें हैं एनसीईआरटी के अंदर गिवन। ठीक है, बट वो सारी चीजें हमें नहीं पढ़नी है क्योंकि उसमें से कुछ पोर्शन ऐसा है जो हमारा फिजिक्स में कवर हो जाता है, जैसे कि significant figure, dimensional analysis. ठीक है, तो हमें उनमें ज्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं करना है, हमें Chemistry पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर को स्टडी करना है। तो इस चैप्टर के अंदर पहले नंबर पर जो हम चीज पढ़ने जा रहे हैं that is laws of chemical combination, ये पढ़ेंगे। फिर मैं डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी पढ़ाऊंगा, Avogadro law, atomic mass and gram atomic mass, ठीक है, molecular mass and gram molecular mass, इन दोनों को मिलाकर बोलता है मोलर मास। उसके बाद mole concept, percentage composition, empirical formula and molecular formula, limiting reagent and concentration term. तो ये सारी चीजें हम लोग इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो करते हैं स्टार्ट ये चैप्टर। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास <clears throat> इस चैप्टर में कुछ पॉइंट्स हैं जो कि NEET पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले anti cancer agent. Anti cancer agent में हमारे पास क्या होता है, सिस्प्लैटिन एंड टेक्सॉल। तो सिस्प्लैटिन एंड टेक्सॉल, ठीक है, तो एंटी कैंसर एजेंट क्या होते हैं जो कैंसर के ट्रीटमेंट में हम लोग मेडिसिन में यूज करते हैं। तो एंटी कैंसर एजेंट में ये एनसीईआरटी में स्पेसिफाइड है, इसीलिए मैं इसका नाम यहां पर डिस्कस कर रहा हूं। तो पहले नंबर पर सिस्प्लैटिन, तो सिस्प्लैटिन इसका फार्मूला जरूर याद रख लीजिएगा, P T N H three two and C L two. तो this is cisplatin and taxol. ये चैप्टर के इंट्रोडक्शन पार्ट में दिया हुआ है, ठीक है। एंटी कैंसर एजेंट ये पूछे जाते हैं। तो उसके बाद हमारे पास एड्स विक्टिम, तो एड्स विक्टिम के लिए हम लोग यूज करते हैं ए जेड टी। तो this is called azido thymidine, इसको हम लोग बोलते हैं अजीडोथाइमिडाइन। तो आई होप सभी स्टूडेंट को ये दो चीजें ध्यान में रखनी है, याद हो गई होंगी। एंटी कैंसर एजेंट क्या है हमारे पास, सिस्प्लैटिन एंड टैक्सोल। और एड्स विक्टिम को हम लोग क्या देते हैं, A Z T, that is azidothymidine, ठीक है। तो इसको दिमाग में रखिएगा। नाउ अब हम यहां पर क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं। तो सबको पता है हमारे पास यहां पर मैटर है, मैटर दो हिस्सों में डिवाइड होता है। पहले नंबर पर प्योर सब्सटेंस एंड दूसरे नंबर पर मिक्सचर। तो पहले नंबर पर प्योर सब्सटेंस एंड सेकंड है हमारा mixture. Pure substance, pure substance मतलब एक ही टाइप के एटम और मॉलिक्यूल से बना हो, ठीक है, जिसको हम लोग सेपरेट नहीं कर सकते बाय एनी फिजिकल मेथड, हम फिजिकल मेथड से सेपरेट नहीं कर सकते। तो जो हमारे प्योर सब्सटेंस होते हैं वो एलिमेंट एंड कंपाउंड इसमें डिवाइडेड होते हैं, एलिमेंट एंड कंपाउंड, ठीक है। तो कंपाउंड क्या होते हैं? कंपाउंड हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड दूसरे नंबर पर क्या होता है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड। पहले नंबर पर ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड सेकंड क्या होता है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड। ओके, अब एलिमेंट हमारे सेम काइंड ऑफ एटम से बने होते हैं, सेम काइंड ऑफ atoms. सभी को पता है 118 एलिमेंट्स हैं हमारे पास पीरियोडिक टेबल के अंदर अप्रॉक्स, ठीक है। अब देखिए हमारे पास यहाँ पर atoms की बात करते हैं तो एलिमेंट एक ही टाइप के atoms के बने होते हैं, जैसे copper, iron, silver, gold etcetera, ठीक है। अब देखिए मिक्सचर की अगर मैं बात करूंगा तो मिक्सचर में क्या होता है, मिक्सचर, मिक्सचर हमारा होमोजीनियस भी हो सकता है, होमोजीनियस मिक्सचर, एंड सेकंड क्या हो सकता है, Heterogeneous mixture, homogeneous mixture and heterogeneous mixture. बेटा ये क्लासिफिकेशन है, इस क्लासिफिकेशन को, इसमें ऐसा नहीं है कि NEET में बहुत सारे क्वेश्चन इस क्लासिफिकेशन से आते हैं, कुछ भी नहीं पूछा जाता, बस ये क्लासिफिकेशन तुम्हें पढ़नी है, पर उतनी ही पढ़नी है जितनी रिक्वायर्ड है। पता चले इसी को ही डिटेल में हम लोग इलेबोरेट करते करते बाकी सारी चीजें छोड़ दी है हमने, ठीक है। इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट कोर पार्ट है वो है mole, empirical formula, limiting reagent, तो वहां पर हमें ज्यादा कंसंट्रेट करना है। तो इसको एक जनरल मैं इसका ओवरव्यू दे रहा हूं। तो हमारे पास matter है, matter किस में होता है? Pure substance and mixture. तो प्योर सब्सटेंस सबको पता है, सेम काइंड ऑफ atoms और मॉलिक्यूल्स। अब प्योर सब्सटेंस में क्या होगा, हमारे पास एक चीज होगी एलिमेंट, तो वन is the element. तो एलिमेंट मतलब which are made up of same kind of atoms, ठीक है। आयरन एलिमेंट है, हाइड्रोजन एलिमेंट है, ऑक्सीजन एलिमेंट है, नाइट्रोजन एलिमेंट है, कॉपर एलिमेंट है, सिल्वर एलिमेंट है, गोल्ड एलिमेंट है। Is that clear? And second is our compound. तो अगर मैं कंपाउंड की बात करूंगा तो कंपाउंड के अंदर क्या है हमारे पास, यहां पर दो या दो सेम एटम से मिलकर या डिफरेंट एटम से मिलकर कोई चीज बनती है। जैसे CO2, CO2 हमारा क्या हो गया? कंपाउंड, ठीक है। H2O, H2O क्या हो गया? कंपाउंड। N2, N2 क्या हो गया? This is the compound. तो अगर मैं कंपाउंड की बात करूंगा तो कंपाउंड हमारे दो टाइप के होते हैं, पहले नंबर पर ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड दूसरे नंबर पर इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड, ऑर्गेनिक Chemistry में हम लोग पढ़ते हैं which are obtained from living sources, पर आजकल उसका डेफिनेशन चेंज हो गया कि ऑर्गेनिक कंपाउंड का मतलब है हाइड्रोकार्बन एंड देयर डेरिवेटिव्स, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन एंड देयर डेरिवेटिव्स मतलब हम लोग पहले बोलते थे कि ऑर्गेनिक कंपाउंड को हम लोग लैब में सिंथेसाइज नहीं कर सकते, पर ऐसा नहीं है, ऑर्गेनिक कंपाउंड को लैब में हम लोग सिंथेसाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो सबसे पहला साइंटिस्ट था that is the Wohler. Wohler ने लैब के अंदर यूरिया बनाया था। तो सभी को ये, ये बेसिक सी चीजें हैं याद रखनी है जो मैं साथ साथ बोलूंगा। तो वोलर, वोलर ने भाई क्या किया था, वोलर ने कौन सा, कौन सी चीज बनाई थी, वोलर ने यूरिया प्रिपेयर किया था, ठीक है, बिल्कुल क्लियर हो गया। Okay, next is our mixture. Mixture में क्या होता है, हमने चीनी को पानी के अंदर डाला, that is called mixture. अब यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, नमक को पानी में डाला, that is also called mixture. तो मिक्सचर हमारा क्या होता है, पहले नंबर पर होमोजीनियस मिक्सचर और दूसरे नंबर पर हेट्रोजीनियस मिक्सचर। अगर मैं होमोजीनियस मिक्सचर की बात करूंगा तो सॉल्ट इन वाटर मतलब जिसमें कंपोजिशन सेम रहती है, composition throughout the solution remain same. Homogeneous mixture ही को तो solution बोलते हैं, ओके। तो solution मतलब होमोजीनियस मिक्सचर। तो हमारे पास salt in water, this is an example of homogeneous mixture. Sugar in water is an example of homogeneous mixture. And heterogeneous mixture की बात करता हूं तो ऑयल इन वाटर, ठीक है, तो ये हमारा हेट्रोजीनियस मिक्सचर है।
ठीक है, तो मिक्सचर के अंदर जो कंपोजिशन होती है वो फिक्स नहीं होती, वो किसी भी कंपोजिशन में मिक्स हो सकते हैं। कंपाउंड के अंदर अगर मैं बात करूंगा तो हमारे पास जो कंपोजिशन होती है वो फिक्स होती है। ठीक है, अब देखिए <clears throat> हम एक जनरल सा यहां पर केस डिस्कस करते हैं। हमने यहां पर लिया कार्बन डाइऑक्साइड, ये CO2 है। अब CO2 के अंदर ये वाली चीज 12 हो गई और ये वाली चीज 16 हो गई। अब जब जब हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा तो हमारे पास क्या हो गया, 12 रेशियो 32, यानी कि बाय मास जो रेशियो होगी वो 3 रेशियो 8 होगी। आई होप सभी स्टूडेंट्स को क्लियर हो गया। इसका मतलब कंपाउंड्स के अंदर जो कंपोजिशन होती है वो फिक्स होती है बाय मास। ठीक है, अब देखिए हमारे पास यहां पर <clears throat> कुछ कॉमन नेम है जो याद रखने हैं, आपको आगे जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले CO2, इसको ड्राई आइस भी बोलते हैं। ठीक है, पता है ना, सॉलिड एक चीज होती है सॉलिड, फिर होता है लिक्विड एंड फिर होता है गैस। तो सॉलिड से लिक्विड एंड लिक्विड से गैस। अब देखो तीन स्टेट होती हैं, वैसे तो पांच होती हैं, ठीक है, पर बाकी दोनों की जरूरत नहीं है। पांच कौन कौन सी, सॉलिड, लिक्विड, गैस, फिर कहते हैं बोस आइंस्टीन एंड प्लाज्मा। ठीक है, तो ये ज्यादा नॉलेज वाली बातें हमें डिस्कस नहीं करनी है, सिर्फ जितना रिक्वायर्ड है नीट के लिए जितना रिक्वायर्ड है उतना पढ़ना है। सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो सॉलिड के अंदर अगर मैं सॉलिड को गर्म करता हूं तो लिक्विड बनता है और लिक्विड को गर्म करता हूं तो गैस। ठीक है, अब देखो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड है, वो सीधा ही सबलाइम हो जाता है। ठीक है, तो यानी कि सॉलिड से गैस सीधा बन जाता है। तो सॉलिड से गैस इसको क्या बोलते हैं, दिस इज कॉल्ड सब्लिमेशन। तो ये हमारी चीज क्या हो गई, सब्लिमेशन। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है कॉपर सल्फेट 5H2O, ये हाइड्रेटेड फॉर्म में है, तो this is called blue vitriol, ये हमारा ब्लू विट्रॉल है। सिमिलरली ZnSO4 10H2O, तो ये क्या है हमारा, दिस इज व्हाइट विट्रॉल। ठीक है, ये हमारा व्हाइट विट्रॉल है। ठीक है, उसके बाद एक मिनट, यहां पर 10 नहीं है, यहां पर 7H2 है। ठीक है, MgSO4 dot seven H two O, तो इसको क्या बोलते हैं, what we call it, this is called Epsom salt, ये हमारा एप्सम सॉल्ट होता है। ठीक है, उसके बाद हमारे पास FeSO4 dot seven H two O, तो this is called green vitriol.
ठीक है, ये कुछ नाम है जो आपको याद रखने हैं, जो आपको ध्यान में रखने हैं। ठीक है, ओके। अब देखिए कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे नेमिंग हमने करनी है कंपाउंड्स की, तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कुछ ध्यान में रखना क्या, NO3 नेगेटिव, तो इसको क्या बोलेंगे, what we call it, this is called nitrate. NO2 negative, तो दिस इज कॉल्ड नाइट्राइट। ठीक है, N3 नेगेटिव, तो ये क्या हो गया, नाइट्राइट। ठीक है, तो एनायन का अगर हम नाम जानते हैं तो हमें कंपाउंड बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, सिमिलरली SO4 2 नेगेटिव, तो this is called sulphate. SO3 2 negative, this is called sulphite. And S2 negative, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वी कॉल इट सल्फाइट। तो ये हमारा सल्फाइट हो गया। ओके, सिमिलरली CO3 2 नेगेटिव, सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए, ये हमारा कार्बोनेट होता है। ठीक है, PO4 3 नेगेटिव, तो ये क्या होता है, दिस इज कॉल्ड फॉस्फेट, ये हमारा फॉस्फेट होता है। ठीक है, और अगर बेटा P3 नेगेटिव हो तो इसको हम लोग बोलते हैं फॉस्फाइट। ये क्या हो गया, फॉस्फाइट। ठीक है, तो nitrate, nitrite, nitrite, sulphate, sulphite, sulphide, carbonate, phosphate and phosphite. बाकी मैं साथ-साथ भी बताता जाऊंगा, पर अभी इस स्टेज पर कम से कम इतने तो याद रखिए एनायन। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर हमने मैग्नीशियम नाइट्रेट का फार्मूला बनाना है तो कैसे फार्मूला बनाएंगे, हम क्या लिखेंगे यहां पर, Mg2 पॉजिटिव आयन, ये मैग्नीशियम का भाई मैग्नीशियम पर 2 पॉजिटिव चार्ज होता है, और यहां पर क्या हो गया, NO3 नेगेटिव आयन। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, अब हम क्रॉसिंग करवा देंगे दिस एंड दैट। तो यहां पर फार्मूला क्या बन गया, दिस इज कॉल्ड MgNO3 and 2। तो this is the formula of magnesium nitrate. Exam में क्वेश्चन दिया गया होगा, वो फार्मूला नहीं देगा, मैग्नीशियम नाइट्रेट में ऑक्सीजन एटम बताइए, वहां पर अगर फार्मूला ही नहीं पता होगा तो कैसे सॉल्व करोगे। सिमिलरली हमारे पास है एल्यूमिनियम नाइट्रेट। अब एल्यूमिनियम नाइट्रेट में क्या होता है, Al3 positive and NO3 negative. तो यहां पर क्रॉसिंग करवा दीजिए, तो क्या होगा, there will be the formation of Al NO3 यहां पर थ्राइस। तो this is called aluminium nitrate. ठीक है, सिमिलरली अगर मैं यहां पर डिस्कस करूं एल्यूमिनियम सल्फेट, अब मैं एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है। मुझे ये बार-बार बताने की जरूरत ना हो, सभी स्टूडेंट को ये पता होना चाहिए ग्रुप वन, ग्रुप टू वैलेंसी कितनी होती है। ग्रुप वन वाले एलिमेंट एक इलेक्ट्रॉन छोड़ते हैं, जैसे L I positive, N A positive, K positive, R B positive. Group two वाले M G two positive, calcium two positive, इस तरीके से होता है। तो हमारे पास अगर मैं लिखना भी चाहूँ तो यहाँ पर लिख देता हूँ M G two positive, calcium two positive, barium two positive, aluminium three positive, ठीक है। ये एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की वैलेंसी तीन होती है तो एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव। अगर एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव की बात करूंगा तो ए एल यहां पर थ्री पॉजिटिव एंड सल्फेट का क्या हो गया, S O four two negative. Is that clear? अब हमें क्या करना है, हमें चार्ज बैलेंस करना है। जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही नेगेटिव चार्ज होगा। तो फार्मूला कंपाउंड का एल्यूमिनियम सल्फेट का कैसे बनाएंगे, कुछ नहीं करना, क्रॉसिंग करवा दीजिए। तो यहां पर क्या बन गया, what you will get, there will the formation of A L two and S O four three. तो दिस इज एल्यूमिनियम सल्फेट, ये हमारा एल्यूमिनियम सल्फेट हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर मैं एल्यूमिनियम, अब एल्यूमिनियम फॉस्फेट की बात करूं तो मुझे लगता है एल्यूमिनियम फॉस्फेट, ठीक है, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड है तो एल्यूमिनियम फॉस्फेट। अब फॉस्फेट का फार्मूला क्या होता है, P O four three three negative, this is called phosphate, ठीक है, बताया था। तो यहां पर एल्यूमिनियम फॉस्फेट क्या होगा, ए एल यहां पर three positive and P O four three negative, ठीक है। तो हमारे पास क्या करेंगे, यहां पर क्रॉसिंग, अब क्रॉसिंग करवाने की जरूरत नहीं है, यहां थ्री पॉजिटिव है, यहां पर थ्री नेगेटिव है, तो कैंसिल हो गया। तो हमारे पास फार्मूला क्या बन गया, ए एल पी ओ फोर। तो this is the formula of aluminium phosphate. One shot का मतलब होता है कि हम चैप्टर को वो वाला पोर्शन जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे उस उस पोर्शन पर हम ज्यादा रुकेंगे और जो पोर्शन में हल्का हल्का पोर्शन है उसको हम फटाफट डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट को compounds, organic compound and inorganic compound और इनऑर्गेनिक कंपाउंड के कुछ फार्मूले बनाने मैंने सिखा दिए, ओके। अब देखिए यहां पर <clears throat> हमारे पास स्टार्ट करते हैं laws of chemical combination. Laws of chemical combination. Laws of chemical combination में पहले नंबर पर Law of conservation of mass, ठीक है। Law of conservation of mass क्या है? हमारे पास कोई भी केमिकल रिएक्शन है, उसमें ये रिएक्टेंट कन्वर्ट हो रहा है किसमें? प्रोडक्ट में। रिएक्टेंट हमारा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। हमारे पास अगर वो केमिकल रिएक्शन बैलेंस है तो mass of reactant will be equals to mass of product. तो रिएक्टेंट का मास प्रोडक्ट के मास के इक्वल होगा, law of conservation of mass, ठीक है। हमारे पास फॉर एग्जांपल एक यहां पर देखिए कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है? It will give us calcium oxide plus साथ में क्या हो गया? कार्बन डाइऑक्साइड। ये वाली चीज। अब कैल्शियम कार्बोनेट, अब कैल्शियम कार्बोनेट का मास कितना है? कैल्शियम कार्बोनेट का मास है, कैल्शियम हमारे पास कितना हो गया? 40 एंड कार्बोनेट 60, तो टोटल कितना हो गया? 100। यहां पर 100 ग्राम है, ठीक है। अब कैल्शियम ऑक्साइड का मास कितना है? कैल्शियम का, अब सभी स्टूडेंट को 1 से लेकर 30 एटॉमिक नंबर तक सभी को मास याद होने चाहिए, ठीक है। नीट क्लियर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एटॉमिक मास सबका याद होना चाहिए। तो हमारे पास कैल्शियम ऑक्साइड है, तो कैल्शियम ऑक्साइड में क्या हो गया? हमारे पास कैल्शियम का मास होता है 40 प्लस ऑक्सीजन का 16, तो यहां पर कितना हो गया बोलो? 56 ग्राम। एंड अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड की बात करूंगा तो कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हो गया? 44 ग्राम। तो अगर यहां पर left hand side and right hand side की बात करूंगा तो left hand side and right hand side दोनों का मास सेम है, क्लियर है। तो यहां पर law of conservation of mass के अकॉर्डिंगली रिएक्टेंट का मास एंड प्रोडक्ट का मास हमेशा सेम रहेगा बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन में। ओके, अब देखिए एक बात याद रखना, हमारे पास न्यूक्लियर reactions, न्यूक्लियर reactions अगर मैं इनकी बात करूंगा तो न्यूक्लियर reactions में law of conservation of mass not applicable, तो ये अप्लाई नहीं होगा। न्यूक्लियर रिएक्शन में law of conservation of mass not applicable. क्यों क्यों अप्लाई नहीं होगा? तो उसका मैं रीजन बताता हूं। कोई भी न्यूक्लियर रिएक्शंस है, न्यूक्लियर रिएक्शंस में क्या होता है, जो न्यूक्लियस है उसका डिसइंटीग्रेट, या तो न्यूक्लियर फिशन होगा या तो फ्यूजन होगा। तो वहां पर क्या होता है, कुछ मास डिफेक्ट आता है जिसको हम लोग डेल एम से डिनोट करते हैं। तो हमारे पास वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। तो एनर्जी क्या होती है, del M into C square. Is that clear? तो हमारे पास एनर्जी न्यूक्लियर reactions के दौरान जो भी एनर्जी रिलीज होती है तो वो रिस्पॉन्सिबल, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारा मास डिफेक्ट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियर reactions के लिए law of conservation of mass apply नहीं होगा। तो क्या हमारे पास एक्सोथर्मिक reactions या फिर एंडोथर्मिक reactions उनके लिए अप्लाई होगा? ठीक है, तो आप कहोगे yes, exothermic reaction and endothermic reactions, इनके लिए law of conservation of mass applicable होगा, क्योंकि कोई भी रिएक्शन एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है उसका मतलब क्या हुआ? एक्सो का मतलब सबको पता है कि हीट रिलीज हो रही है, एंडो का मतलब सबको पता है कि हीट एब्जॉर्ब हो रही है। तो अगर कोई एक्सोथर्मिक है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हीट रिलीज हो रही है। अब हीट रिलीज होने का रीजन क्या है? जब बॉन्ड ज्यादा बन जाए, ठीक है, और हीट एब्जॉर्ब कब होती है? जब बॉन्ड टूट जाए, ठीक है। तो हमारे पास कोई रिएक्शन अगर एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहां पर law of conservation of mass apply नहीं होगा, वो तो बॉन्ड एनर्जी के डिफरेंस के कारण हीट रिलीज या एब्जॉर्ब हो रही है। तो this is very important student, nuclear reactions में law of conservation of mass apply नहीं होता and it is applicable for exothermic reaction and endothermic reaction, तो इनके लिए अप्लाई होता है, इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसके बेसिस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन जो एट्थ नाइन्थ का जो मैथमेटिक्स है ना, बिल्कुल simple simple question, equation given होगी, वहां पर तुम्हें सॉल्व करना होगा। तो आइए एक क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस करता हूं। Calculate the amount of carbon required, carbon sample कर लो, carbon sample required to produce 88 gram CO2 gas, purity of carbon sample is 75%. Purity of carbon sample is 75%. Calculate the amount of carbon required to produce कितना 88 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड। देखो किसी भी क्वेश्चन को करने से पहले अगर तुम क्वेश्चन की लैंग्वेज को ध्यान से समझ लेते हो तो वो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। हमारे पास क्वेश्चन में क्या है, कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ, तुम्हारे पास कोई कार्बन सैंपल है, ठीक है, कार्बन सैंपल की प्योरिटी कितनी है 75% और 88 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड हमें प्रोड्यूस करवानी है कंप्लीट। अब कार्बन यहां पर क्वेश्चन में ड्यूरिंग कंप्लीट ऑक्सीडेशन, ये भी लिख देते हैं ड्यूरिंग कंप्लीट ऑक्सीडेशन। तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, कैसे सॉल्व होगा, तो यहां पर सोल्यूशन, क्या ये मेरा कार्बन है? ठीक है, कार्बन सॉलिड प्लस साथ में क्या हो गया, O2 gas, and there will be the formation of बोलो CO2 gas. Is it clear? सबको पता है भाई कंप्लीट कंबशन, कार्बन कार्बन का कंप्लीट कंबशन होगा तो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी और इनकम्प्लीट कंबशन होगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगी। अच्छा, सभी स्टूडेंट एक जरूर याद रखा करो, CO plus H two, अगर carbon monoxide gas plus H two gas ये दिया गया हो तो इसको कंबाइनली बोलते हैं वाटर गैस, तो this is called water gas, ठीक है। और अगर CO plus N two ये दिया गया हो तो this is called producer gas, producer gas. तो चीजों को सिस्टमेटिकली सीक्वेंस वाइज याद रखना है। कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस एच टू क्या है हमारी, that is our water gas. Carbon monoxide plus N two क्या है हमारी, that is our producer gas. यहां पर हमारे पास क्वेश्चन में देखिए, ये क्या, ये सबसे पहले चेक करो क्या ये इक्वेशन बैलेंस है? यस, इधर कितने कार्बन है वन, इधर कितने कार्बन है वन, इधर कितने ऑक्सीजन है दो, इधर कितने ऑक्सीजन है दो। हमारे पास यहां पर एक मिनट, यहां पर हमारे पास कितना, अगर मैं देखूं क्या कार्बन का मास 12 ग्राम होता है? भाई 12 ग्राम कार्बन 32 ग्राम ऑक्सीजन से रिएक्ट करके यहां पर 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है। बिल्कुल simple, I don't think so किसी स्टूडेंट को इसमें कोई इश्यू है। परसेंटेज प्योरिटी मैं इसीलिए बीच में लेकर आया हूं क्योंकि इसका क्वेश्चन NEET में आता है कॉमनली, ठीक है। तो हमारे पास 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है। अगर 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है तो 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड कितने कार्बन से बन रहा है? 12 ग्राम से। यस और नो? तो अगर मैं 88 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड बनाना चाहूं तो यहां पर कितना यूज होगा? क्या यहां पर 24 ग्राम यूज होगा? How much carbon will be used? 24 gram carbon. Am I right? बिल्कुल सिंपल। अब मुझे एक बात बताइए, यहां पर 24 ग्राम कार्बन तो तब चाहिए ना जब ये 100% प्योर होगा, ठीक है। यहां पर कार्बन सैंपल की प्योरिटी कितनी है? What is the purity of carbon sample? 75%। What is the purity of carbon sample? 75%। What does it mean? इसका मतलब क्या है? 75% प्योरिटी का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अगर, अगर मैं सैंपल 100 ग्राम लेता हूं तो मुझे उसमें 75 ग्राम प्योर कार्बन मिलेगा। अगर मैं 100 ग्राम सैंपल लेता हूं तो मुझे 75 ग्राम प्योर कार्बन मिलेगा। 75% प्योरिटी है, ठीक है। अब मुझे बताइए क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली हमें तो 24 ग्राम कार्बन चाहिए भाई, क्यों? क्योंकि 88 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है। How much we need? 24 gram carbon, am I right? और अगर मुझे 24 ग्राम कार्बन चाहिए वो है 100% प्योर, ठीक है, 100% प्योर तो 24 ग्राम चाहिए, पर मेरे पास सैंपल की प्योरिटी कितनी है? 75%। तो मैं कितना सैंपल यूज करूंगा? तो मैं इसको बिल्कुल सिंपल इक्वेशन से, मैं कितनी अमाउंट लूं जिसका 75% करने पर मेरे पास आंसर 24 आए, ठीक है। मैं कितनी अमाउंट लूं भाई, मैं कितनी अमाउंट लूं जिसका 75% करने पर मेरे पास आंसर 24 आए। तो मैं इसको सॉल्व कर लेता हूं। तो यहां पर क्या हो गया 3, यहां पर कितना हो गया 4, तो x की वैल्यू कितनी हो गई 24 into four divide by three, is that clear? तो यहां पर कितना हो गया 8, तो इसका मतलब आंसर आ गया 32 ग्राम। तो हमारे पास कार्बन सैंपल का जो हमें अमाउंट चाहिए वो कितना होगा 32 ग्राम, क्योंकि 32 ग्राम में 75% प्योर कितना हो गया तो हमारे पास 24 ग्राम हमें प्योर कार्बन मिलेगा, तभी जाकर हमें 88 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलेगी। This question is again very important. Question को ध्यान से पढ़ना है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ोगे तभी क्वेश्चन सॉल्व होगा। ओके, तो this is the law of conservation of mass. जितनी भी इक्वेशन बैलेंस्ड होती हैं वो इसी के ऊपर बेस्ड होती हैं। Law of conservation of mass, सीधी सी mass of reactant will be equals to mass of product, ठीक है, during the chemical reaction. Okay, next is our, before going to start further I would like to discuss few things. कुछ यूनिट कन्वर्जन हम हल्के हल्के फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। भाई सबसे पहले मुझे बताइए, यहां पर वेट का तो केस क्लियर है, मास का, तो किलोग्राम, 1 किलोग्राम का मतलब हो गया 1000 ग्राम। अब आ जाइए वॉल्यूम के केस में, जो नॉर्मली बच्चे कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं, तो हमारे Chemistry में ज्यादा कन्वर्जन नहीं है। 1 litre is equals to 1 decimetre cube, पहले तो ये जरूर याद रखना, 1 litre is equals to 1 decimetre cube. मुझे लगता है आप लोगों ने फिजिक्स में डेसी, मिली, सेंटी सब कुछ पढ़ रखा है, ठीक है, तो नहीं पढ़ा तो एक बार रिवाइज कीजिएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। 1 litre is equals to 1 decimetre cube and हमारे पास 1 मीटर क्यूब इज इक्वल्स टू यहां पर 1000 लीटर, ठीक है। और एक और चीज, 1 centimetre cube is equals to 1 M L, 1 centimetre cube is equals to 1 M L. तो this is the case of volume, ये हमारा वॉल्यूम का केस है, ठीक है। अब देखिए एक और चीज है, दैट इज टेम्परेचर। सभी को पता है टेम्परेचर में एक सेल्सियस स्केल होता है, एक फ़ारेनहाइट स्केल होता है और एक केल्विन स्केल होता है। तो सबसे पहले केल्विन क्या होता है, 273.15 प्लस डिग्री सेल्सियस, ये हमारा केल्विन स्केल है। अगर मैं डिग्री सेल्सियस की बात करूंगा तो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट स्केल में रिलेशन क्या है, हाँ जी, five by nine degree Fahrenheit minus thirty two. Is that clear? तो ये हमारा Celsius scale and Fahrenheit scale का रिलेशन है। तो degree Celsius is equals to five by nine degree Fahrenheit minus thirty two. ठीक है, एक टेम्परेचर होता है वो minus forty degree Celsius and it will be equals to minus forty degree Fahrenheit. तो minus forty degree Celsius is equals to minus forty degree Fahrenheit. बिल्कुल क्लियर हो गया। ठीक है, तो आप कोई भी वैल्यू यहाँ पर पुट करके देख लो, जैसे मैं माइनस फोर्टी ही डिग्री फ़ारेनहाइट की पुट करता हूँ, तो minus forty, minus forty, minus thirty two कितना हो गया, माइनस सेवेंटी टू। तो नाइन एट माइनस सेवेंटी टू, तो माइनस यहाँ पर माइनस एट आ गया, माइनस एट इंटू माइन फाइव यहाँ पर माइनस फोर्टी, यानी कि minus forty degree Celsius is equals to minus forty degree Fahrenheit. I hope सभी स्टूडेंट को एक बेसिक बेसिक चीजें ये समझ आ गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट सेकंड है हमारे पास लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन। ठीक है, लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन। तो लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन को हम लोग लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन बोलते हैं, लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन। तो लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन में क्या होता है, हमारे पास मान लीजिए कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड में हमारे पास कार्बन का मास कितना है 12 एंड ऑक्सीजन का मास यहाँ पर 16, यानी कि रेशियो क्या होगी 12 रेशियो 32, यानी कि क्या हो गया 3 रेशियो 8। तो ratio of carbon and oxygen is 3 ratio 8। Similarly we are having H two O, तो एच टू ओ में क्या हो गया, यहाँ पर हाइड्रोजन ये 1 हो गया, यहाँ पर 16, तो 2 रेशियो 16 यानी कि 1 रेशियो 8। इसका मतलब क्या हुआ, किसी भी कंपाउंड के अंदर जो एलिमेंट की रेशियो होगी वो फिक्स होगी बाय मास। ठीक है, तो किसी भी कंपाउंड के अंदर इन ए कंपाउंड, तो कोई भी कंपाउंड है तो fixed ratio of element by mass. ठीक है, law of constant composition Louis Proust ने दिया था, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, फिर भी एनसीईआरटी के अंदर ये गिवन है, तो थोड़ा-थोड़ा साइंटिस्टों के नाम पढ़ते समय जरूर याद रखिएगा। जैसे law of conservation of mass it was given by Lavoisier, तो ये Lavoisier and verified by Landolt. ठीक है, और यहां पर ये वाला किसने दिया था, लुइस प्राउस्ट ने।
तो this is the law of constant composition या फिर डेफिनेट प्रोपोर्शन। ओके, यहां पर अगर आइसोटोप्स होंगे तो ये फिर अप्लाई नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड है और यहां पर भी कार्बन डाइऑक्साइड है, यहां पर हमने कार्बन का आइसोटोप कितना लिया 12 और यहां पर 14, तो ये क्या हो गया 12 रेशो 32 और यहां पर क्या हो गया 14 रेशो 32। तो अगर आइसोटोप्स होंगे तो हमारे पास ये चीज अप्लाई नहीं होगी। क्लियर है? तो आइसोटोप्स के लिए ये अप्लाई नहीं होता। तो law of constant composition definite proportion क्या कहता है? फिक्स्ड रेशियो बाय मास, किसकी? एलिमेंट्स की। नेक्स्ट हमारे पास जो लॉ है that is law of multiple proportion. Important है इसीलिए मैंने इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया। It was given by Dalton. Law of multiple proportion क्या कहता है? हमारे पास अगर दो एलिमेंट है एंड दो एलिमेंट कंबाइन करके एक से ज्यादा कंपाउंड बनाते हैं, तो उसमें अगर मैं एक एलिमेंट का मास फिक्स कर दूं तो दूसरे एलिमेंट का जो मास होगा वो सिंपल होल नंबर रेशियो में आएगा डिफरेंट कंपाउंड्स में। क्लियर? तो हम लोग लिख देते हैं यहां पर पहले statement, when two elements combine to form more than one compound, then on fixing the mass of one element, the mass of another element will be in simple whole number ratio. ठीक है, तो हमारे पास when two element combine to form more than one compound, then on fixing the mass of one element, the mass of another element will be in simple whole number ratio. बिल्कुल सिंपल। मुझे एक बात बताइए, यहां पर कार्बन है, कार्बन एंड ऑक्सीजन आपस में रिएक्ट करके कार्बन मोनोऑक्साइड बनाते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं।
क्लियर हो गया? इसका मतलब है कि हमारे पास कार्बन एंड ऑक्सीजन क्या होगा, यहाँ कार्बन का मास कितना है 12, ऑक्सीजन का 16, यहाँ कार्बन का मास कितना है 12, ऑक्सीजन का 16। तो यहाँ पर देखिए कार्बन रेशियो ऑक्सीजन, तो यहाँ पर 12 रेशियो 16 आया, हेलो, और दूसरे केस में कितना है 12 रेशियो 32। तो अगर मैं एक का मास फिक्स कर दिया, अब देखो यहाँ 12 ही है ना, तो यहाँ पर ऑक्सीजन का कितना हो गया 1 रेशियो 2 में आएगा, सिंपल होल नंबर रेशियो। ठीक है भाई, दो एलिमेंट है, दो एलिमेंट कंबाइन करके एक से ज्यादा कंपाउंड बना रहे हैं, तो अगर मैं एक का मास फिक्स कर दूँगा तो दूसरे का सिंपल होल नंबर रेशियो में आएगा। अब एक और एग्जांपल लेता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एच टू ओ है, ठीक है बेटा, और यहां पर एच टू ओ टू है। बच्चों थोड़ा सा इस टॉपिक को ध्यान से समझिए, ठीक है। अब देखो हमारे पास यहाँ पर हाइड्रोजन का मास 1 होता है, ऑक्सीजन का 16, यहाँ पर हाइड्रोजन का 1, ऑक्सीजन का 16, तो रेशियो क्या होगी 2 रेशियो 16, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगी 2 रेशियो, हाँ जी 32। तो हमारे पास ये फिक्स है, ये भी फिक्स है, तो यहाँ पर 16 1 द 16, 16 2 the 32, this is clear. Question क्या पूछा जाता है, तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन कौन कौन फॉलो करेगा। तो हमारे पास यहां पर क्या हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, क्या ये law of multiple proportion follow करेंगे? यस, ठीक है, सेम एलिमेंट डिफरेंट कंपाउंड। अच्छा, यहां पर H two O and H two O two ये फॉलो करेगा, yes, this is again. Next हमारे पास यहां पर एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल है बेंजीन एंड एसिटाइलीन। सभी स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए एसिटाइलीन का मतलब C H triple bond C H और बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। तो यहां पर भी हमारे पास कार्बन एंड हाइड्रोजन है, तो कार्बन एंड हाइड्रोजन मिलकर बेंजीन भी बना रहे हैं और एसिटाइलीन भी बना रहे हैं, कंपाउंड तो लगोगे ना, तो इसका मतलब लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन यहां पर भी अप्लाई होगा। एक बार कंफ्यूजन करने के लिए कई बार examiner water and heavy water इसका केस डिस्कस कर लेता है। तो वाटर का क्या हो गया H two O and heavy water क्या हो गया, that is our D two O. तो वाटर क्या हो गया H two O and heavy water क्या हो गया, दैट इज अवर डी टू। तो अब यहां पर आइसोटोप आ गया, तो आइसोटोप हो गया तो हमारे पास ये अप्लाई नहीं होगा, तो हैवी वाटर एंड वाटर में अप्लाई लॉ नहीं होगा। तो this is the law of multiple proportion. ये लॉ सिर्फ आपने जनरल पढ़ने हैं, इसमें कोई ज़्यादा रिसर्च नहीं करनी है, क्योंकि इसके बेसिस पर कभी भी डायरेक्ट क्वेश्चंस NEET में नहीं पूछे गए हैं पिछले 15 सालों में। ओके, अब देखिए अगली चीज़ है हमारे पास एक लॉ है, वो एनसीईआरटी का पार्ट नहीं है, हमें उसको डिस्कस नहीं करना, लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन। ठीक है, तो एनसीईआरटी में गिवन नहीं है तो हम लोग उसको इंक्लूड नहीं करेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट इज अवर Gay-Lussac's law of combining volume. Gay-Lussac's law of combining volume. ठीक है, अब देखिए Gay-Lussac's law of combining volume क्या है। इसको हम लोग लॉ ऑफ डेफिनेट वॉल्यूम भी बोलते हैं। डेफिनेट वॉल्यूम स्टूडेंट्स, ये गैसेस के लिए एप्लीकेबल है। इसके accordingly whenever gases reacts together, they do so in simple ratio with each other and also with product if product is gas at same conditions of temperature and pressure. Whenever gases reacts together, they do so in simple ratio with each other and also with product if product is gas at same conditions of temperature and pressure. जब भी गैसेस रिएक्ट करेगी, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास यहां पर 2H2 gas plus O2 gas आपस में रिएक्ट करके अगर वो 2H2O, यहां पर देखो प्रोडक्ट साइड अगर गैस है तभी कंसीडर करना है प्रोडक्ट को, अदरवाइज प्रोडक्ट को कंसीडर नहीं करना। तो अब मुझे बताइए इसका कितना वॉल्यूम हो गया 2 वॉल्यूम, इसका कितना वॉल्यूम हो गया 1 वॉल्यूम और इसका कितना वॉल्यूम हो गया 2 वॉल्यूम। तो यहां पर अगर ये 2 लीटर है तो ये 1 लीटर है और यहां पर 2 लीटर है, तो रेशियो क्या होगी 2 रेशियो 1 रेशियो 2। तो दिस इज द रेशियो, तो 2 रेशियो 1 रेशियो 2।
ठीक है, आइए एक एग्जांपल और डिस्कस करते हैं। इस लॉ के लिए जरूरी है रिएक्टेंट साइड गैस का होना। रिएक्टेंट साइड जितने भी स्पीशीज होंगे वो गैसेस होने चाहिए। अगर एक भी सॉलिड या लिक्विड हुआ वहां पर ये लॉ अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, अब देखिए जैसे हम लोग यहां पर पहले एक सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं। एन टू, एक मिनट, कलर चेंज हो गया, यहां पर क्या हो गया, N two gas plus three H two gas and it will give us two N H three gas. ठीक है, अब देखो हमारे पास यहां पर एन टू गैस है तो इसका कितना वॉल्यूम हुआ, वन वॉल्यूम, इसका कितना वॉल्यूम हुआ, थ्री वॉल्यूम, और इसका कितना वॉल्यूम हुआ, टू वॉल्यूम। Am I right? क्या रिएक्टेंट ये गैस है? यस। क्या ये गैस है? यस। और क्या ये गैस है? यस। प्रोडक्ट गैस हो या ना हो कोई दिक्कत नहीं है, बट रिएक्टेंट गैस होना चाहिए। ठीक है, तो इसका मतलब हमारे पास रेशियो क्या आएगी, वन रेशियो थ्री रेशियो टू। इसका मतलब गे लुसेक्स लॉ यहां पर अप्लाई होगा। अब मैं यहां पर एक क्वेश्चन और देता हूं। फॉर एग्जांपल अगर मैं एक सिंपल सा बोलूं कि P phosphorus, phosphorus solid plus six H two gas and it will give us four P H three gas, तो क्या इसमें गे लुसेक्स लॉ अप्लाई होगा? सोचिए क्या अप्लाई होगा भाई। गे लुसेक्स लॉ में रिएक्टेंट साइड गैसियस होना जरूरी है, गैसियस सब्सटेंस होना जरूरी है। तो इसका मतलब यहां पर ये वाली चीज, ये, ये सॉलिड है तो यहां पर अप्लाई नहीं होगा, तो इसका मतलब Gay Lussac's law is not applicable over here. I hope सभी स्टूडेंट्स को इतना क्लियर हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं एक एग्जांपल और कर लेते हैं भाई, देखो, अ, two H two gas plus O two gas and यहां पर अगर टू एच टू ओ लिक्विड ये वाली चीज बने तो हम लोग कहेंगे यस यहां पर अप्लाई होगा। क्यों? क्योंकि रिएक्टेंट तो सारा गैस है ना, रिएक्टेंट तो गैस है। ठीक है, एक और example, carbon solid plus O two gas and it will give us C O two gas. अब मुझे बताइए फटाफट क्या इसके लिए अप्लाई होगा? तो तुम्हारा आंसर होगा नो, इसके लिए अप्लाई नहीं होगा। Carbon solid plus O two gas it will give C O two gas, तो यहां पर अप्लाई नहीं होगा। तो Gay Lussac's law of combining volume क्या कहता है? Whenever gases reacts together they do so in simple ratio by volume with each other and with the product if product is gas. But अगर प्रोडक्ट गैस नहीं है तो भी आपस में सिंपल रेशियो में रहेंगे ही रहेंगे। ठीक है, बट रिएक्टेंट साइड गैस होना जरूरी है। क्या मेरे स्टूडेंट्स को इतना पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया? तो आई होप आगे की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, next is our Avogadro's law. Avogadro law क्या कहता है? According to this law, equal volume of all gases contain equal number of molecules. Actually एक बर्जीलियस हाइपोथेसिस था। बर्जीलियस हाइपोथेसिस कहता था equal volume of all gases contain equal number of atoms, but वो चीज अप्लाई तब होती है जब एटॉमिसिटी सेम हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि हर एक गैस के अंदर atoms सेम हो, जैसे H2 एंड O2 है उसमें तो एटम सेम होंगे, अगर वॉल्यूम सेम है तो एटम भी सेम होंगे, अगर दोनों का टेम्परेचर एंड प्रेशर का कंडीशन सेम है। But carbon dioxide and H2 को कंपेयर नहीं कर सकते, जहां पर एटॉमिसिटी गैस की डिफरेंट होगी वहां पर बर्जीलियस अप्लाई नहीं होगा। पर एवोगैड्रो क्या है, इन्होंने क्या कहा, equal volume of all gases contain equal number of molecules at standard conditions of temperature and pressure, standard condition of temperature and pressure. For example, मेरे पास 1 लीटर H2 गैस है, ठीक है, 1 लीटर O2 गैस है, 1 लीटर CO2 गैस है, 1 लीटर NH3 गैस है। अगर टेम्परेचर एंड प्रेशर की कंडीशन होगी सेम तो इनके अंदर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी होंगे सेम। तो equal volume of all gases contain equal number of molecules. STP ले लो या same condition of temperature and pressure, सबकी टेम्परेचर एंड प्रेशर की कंडीशन सेम होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर मैं 1 लीटर, अगर मैंने बोला 1 लीटर CO2 गैस है, तो 1 लीटर CO2 गैस में अगर X मॉलिक्यूल्स है, let us suppose at STP, तो 1 लीटर NO2 गैस में कितने होंगे? तो आप बोलोगे वॉल्यूम डिपेंड करता है, वॉल्यूम मैटर करता है, गैस कौन सी है वो मैटर नहीं करती, क्योंकि equal volume of all gases contain equal number of molecules, यानी कि वॉल्यूम सेम है तो इसका मतलब यहाँ पर भी क्या हो गया, एक्स मॉलिक्यूल्स एट STP। अगर यहाँ पर 2 लीटर NO2 गैस होगी तो यहाँ पर कितने हो जाएगा, 2x मॉलिक्यूल्स एट STP। और यहाँ पर अगर 3 लीटर NH3 गैस होगी तो यहाँ पर क्या हो गया, बोलो 3x molecules at STP।
ठीक है, तो equal volume of all gases contain equal number of molecules. और यहाँ से इन्होंने एक कंक्लूड किया था कि वन मोल, कोई जो वन मोल कोई भी गैस होती है ना, one mole of any gas, तो बेटा it will be equals to 22.4 litre at STP. तो एसटीपी का मतलब क्या हो गया? तो एसटीपी सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए। टेम्परेचर कितना लेना है, 273 केल्विन, एंड प्रेशर कितना होता है, वन बार। तो प्रेशर इसका वन बार होता है। इसको थोड़ा सा मेरे बैक साइड आ गया तो pressure is one bar. I hope सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर हो गया। ठीक है, तो this is Avogadro's law. Okay, अब देखिए नेक्स्ट हमारे पास है Dalton's atomic theory. Dalton's atomic theory. Dalton's atomic theory, it was given by John Dalton in 1808. तुम्हें कोई ईयर्स याद नहीं रखने, इवन की साइंटिस्टों के नेम भी पूछे नहीं जाते NEET के अंदर, ठीक है, तो सिर्फ इसको पढ़िए। डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी क्या कहती है? इसका पहला point, matter is made up of smallest indivisible particle called atom. Matter is made up of smallest indivisible particle called atoms. तो जो हमारा मैटर होता है वो that is made up of smallest indivisible particle called atoms. ठीक है, हमारे पास atom of same element have identical properties. Atoms of same element have identical properties. Identical property मतलब हमारे पास उसका मास, ठीक है, तो उसका साइज, शेप, वो सब सेम रहेगा। Next, atoms of different element have different properties. ठीक है, जैसे मान लो मैंने कार्बन का एटम लिया तो उसका मास 12, नाइट्रोजन का एटम लिया तो उसका मास 14। ओके, हाँ जी, atoms can neither be created nor destroyed, ना ही एटम को बना सकते हैं ना ही खत्म कर सकते हैं। ये डाल्टन ने थ्योरी दी थी। पांचवा, atom of different element combine in fixed ratio by mass, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, that is called compound. Okay, तो atoms of an element combined in fixed ratio by mass is called compound. तो these are the postulates of Dalton's atomic theory. तो डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के पॉस्टुलेट्स, ये थ्योरी वाले क्वेश्चंस यहाँ पर बनते हैं। सबसे पहला, matter is made up of smallest indivisible particles called atom. इनको क्या बोलते हैं, atom. Atoms of same element have identical properties, मतलब मास सेम होगा, ठीक है, साइज सेम होगा। Atoms of different element have different property, जैसे कार्बन है, कार्बन का मास 12 है, नाइट्रोजन का मास 14 है। Next, atom can neither be created nor destroyed. इनको ना तो हम बाय एनी फिजिकल और केमिकल मेथड, मतलब हम लोग किसी भी फिजिकल या केमिकल मेथड से ना ही एटम को तोड़ सकते हैं ना ही बना सकते हैं, ठीक है। Atoms of different element combined in fixed ratio by mass is called compound. तो हमारे पास कोई कंपाउंड है तो कंपाउंड किससे बनता है, compound is made up of atoms. I hope सभी स्टूडेंट्स को इतना क्लियर हो गया। पॉस्टुलेट डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन इससे बनते हैं, ठीक है। तो अब तक हमने क्या पढ़ लिया, law of conservation of mass पढ़ लिया, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन यानी कि लॉ ऑफ कांस्टेंट कंपोजिशन पढ़ लिया, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन पढ़ लिया, ठीक है। लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन की एग्जांपल भी हमने डिस्कस की है। उसके बाद हम लोग इसके जो पी वाई क्यू के रिलेटेड जो भी कोई क्वेश्चंस पी वाई क्यू में होगा वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंक्लूड करेंगे। तो अच्छे तरीके से इस चैप्टर को समझिए। उसके बाद हम लोगों ने एवोगेड्रो लॉ पढ़ा एंड डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी और एक Gay Lussac's law of combining volume यानी कि लॉ ऑफ डेफिनेट वॉल्यूम, वो भी हमने डिस्कस कर लिया। आई होप सभी स्टूडेंट्स को इतना क्लियर हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एटॉमिक मास। सबसे पहले एटॉमिक मास, ठीक है। एटॉमिक मास क्या होता है? Mass of an atom with respect to one twelfth mass of C twelve atom. क्योंकि हमने रेशो में लिया है तो इसका मतलब हम लोग इसको क्या बोलेंगे, रिलेटिव एटॉमिक मास। तो रिलेटिव एटॉमिक मास एक यूनिटलेस क्वांटिटी है, इसके कोई यूनिट नहीं होते, ठीक है। हाँ जी, अब देखिए mass of one atom of C twelve, ठीक है, तो बेटा सी ट्वेल्व एटम के, अ, एक एटम का जो मास है वो हम मास स्पेक्ट्रोमीटर से फाइंड आउट कर लेते हैं, तो it is found to be one point nine nine into ten power minus twenty three gram, ठीक है। तो ये कैलकुलेट कैसे किया गया है मैं एक बार फिर से लिख देता हूं, this is calculated by using mass spectrometer, ठीक है। तो mass of one atom of C twelve, ठीक है, तो one twelfth mass of C twelve atom, it will be equals to 1 by 12 into 1.99 into 10 power minus 23 gram. तो it will be equals to, ये किसके इक्वल हो गया, that will be equals to 1.66 into 10 raised power minus 24 gram. तो बेटा 1.66 into 10 power minus 24 gram, इसको क्या बोलते हैं, this is called atomic mass unit और U, U stand for unified mass. तो एटॉमिक मास यूनिट और U, U stand for unified mass. तो 1/12 mass of C twelve atom, तो this is 1.99 in ten power minus twenty three gram. तो यानी कि एटॉमिक मास यूनिट, ये इसको सॉल्व करके कितना आ गया, AMU या फिर यूनिफाइड मास। आई होप सभी स्टूडेंट्स को इतना क्लियर हो गया। अब देखिए क्या हम इसको थोड़ा सा करेक्ट करके लिखें, अगर सही करके लिखें तो हम ऐसे लिख सकते हैं रिलेटिव, ये मेरा रिलेटिव एटॉमिक मास है, ठीक है, okay, relative atomic mass it will be equals to mass of an atom divide by, अब 1/12 मास ऑफ सी ट्वेल्व एटम, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, what we call it, AMU।
तो रिलेटिव एटॉमिक मास, भाई मुझे ये बताइए, ये वाली one twelfth mass of C twelve atom है, है ना, तो one twelfth mass of C twelve atom तो इतना ही हो गया ना, तो इसका मतलब है ये ई एम यू हो गया एटॉमिक मास यूनिट और यू, तो इसका मतलब इसके नीचे यहां पर ए एम यू लिख सकते हैं। अब मुझे बताइए एक एटम का मास क्या होता है? एक एटम का मास होता है हमारे पास atomic mass. What will write? Atomic mass. ये मेरा एटॉमिक मास होता है। अगर ये एटॉमिक मास होता है तो आइए अब हम यहां पर लिखते हैं, हमारे पास atomic mass it will be equals to, वो किसके इक्वल हो गया? रिलेटिव एटॉमिक मास इनटू, अब देखो क्योंकि ये ए एम यू है तो AMU left hand side relative atomic mass से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इनटू ए एम यू, ठीक है। इसका मैंने एक कंसेप्ट बॉक्स भी यहां पर बनाया हुआ है, आप उसमें जाकर इसको और ज्यादा डिटेल में भी देख सकते हैं, ठीक है। वहां पर बहुत सारे क्वेश्चंस भी डिस्कस किए हुए हैं, वरना यहां पर भी आप समझ सकते हैं जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। तो हमारे पास जो रिलेटिव एटॉमिक मास है उसका तो यूनिट होता ही नहीं है, वो तो यूनिट लेस है। और यहाँ पर ए एम यू, अगर रिलेटिव एटॉमिक मास के बगल में ए एम यू लिख दिया तो इसका मतलब क्या हुआ? That is called atomic mass. For example अगर मैं यहां पर किसी भी स्टूडेंट से डिस्कस करूं कि बेटा मैंने मैग्नीशियम लिया, तो मैग्नीशियम यहां पर 24 लिखा और यहां पर 24 ए एम यू लिखा, तो दोनों में क्या डिफरेंस है? तो वो बोलेंगे यस, ये 24 है तो 24 क्या हो गया? Relative atomic mass, and 24 AMU क्या हो गया? ये 24 रिलेटिव एटॉमिक मास है ना, तो 24 एएमयू क्या हो गया? तो this is called atomic mass, ये हमारा एटॉमिक मास है। यानी कि एटॉमिक मास का मतलब क्या हो गया? मास ऑफ वन एटम, ठीक है। अब आप ए एम यू की वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, जो भी हो वहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने जैसा कि पहले ही बोला है कि आप लोग 1 से लेकर 30 तक एटॉमिक मास जरूर याद रखिएगा भाई, इसमें 1% भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फटाफट फटाफट, वैसे तो NEET के अंदर क्या होता है, क्वेश्चंस गिवन होते हैं, वहां पर दिया जाता है, क्वेश्चन के अंदर ही एटॉमिक मास दिया जाता है, पर फिर भी आप लोगों को 1% भी यहां पर रिस्क नहीं लेना है। 1 से लेकर 30 तक जो भी एलिमेंट है सबका एटॉमिक मास याद होना चाहिए, क्लियर। अब देखो यहां पर कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले mass of two atoms of magnesium, मान लीजिए ये क्वेश्चन दिया गया है, mass of two atoms of magnesium, तो भाई मैग्नीशियम का कितना होता है? 24। 24 बगल में जो दिया गया है वो यूनिट लेस है, तो इसका मतलब वो क्या दिया है? Relative atomic mass. अब इसका सोल्यूशन क्या होगा? तो सोल्यूशन इसका बिल्कुल simple, two atoms of magnesium का मतलब क्या हुआ? तो two into twenty four it will be equals to forty eight A M U. क्या मैं 48 ए एम यू लिख सकता हूं?
क्यों? क्योंकि एक एटम का मास 24 AMU है तो दो एटम का मास कितना होगा? 48 AMU। तो अगर आप 48 AMU लिखना चाहते हैं तो 48 AMU लिख दीजिए, नहीं लिखना चाहते तो 48 AMU की वैल्यू पुट कीजिए, 1.66 into ten is power minus twenty three gram, sorry into ten power minus twenty four gram. और क्या लिख सकते हो? 48 into one point nine nine into ten power minus twenty three divide by twelve gram, इतने ग्राम हो गए। ठीक है, तो this is the case of atomic mass. अब आप मुझे लगता है कि atomic mass and relative atomic mass के बीच रिलेशन आप लोग समझ चुके हैं। ठीक है, चलिए अब यहां पर हम लोग एक कुछ क्वेश्चंस ट्राई करते हैं। Mass of two atoms of aluminium, second mass of ten power twenty atoms of iron. तो ये मेरा 56 हो गया और ये मेरा 27 हो गया। ठीक है, यहां पर mass of two atoms of aluminium, अब मुझे बताइए ये 27 दिया गया है तो सभी स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए 27 एक यूनिट लेस क्वांटिटी है, तो 27 यूनिट लेस क्वांटिटी है ना, तो इसका मतलब ये रिलेटिव एटॉमिक मास हुआ। अब रिलेटिव एटॉमिक मास से एटॉमिक मास मतलब मास ऑफ एक एटम निकालना, फटाफट निकालिए, क्या होगा? 27 इंटू एमयू करोगे, करोगे या नहीं करोगे? तो 27 इंटू एमयू, ये तो एक एटम का मास हो गया। अब हमें दो एटम का मास निकालना है, तो दो एटम का मास क्या हो गया? 27 इंटू टू, तो this one will be 54 AMU। आप 54 EMU लिख दीजिए, अगर आप नहीं लिखना चाहते, ग्राम में कन्वर्ट करना चाहते, that is up to you. 54 into one point six six into ten power minus twenty four gram, तो दिस इज, और इसको क्या लिख सकते हो? 1.99 into ten power minus twenty three divide by twelve gram. Is that clear? तो ये हमारा mass of two atoms of aluminium हो गया। Mass of ten power twenty atoms of iron, अगर ten raise to the power twenty atoms of iron की बात करेंगे तो भाई एक एटम का, अब मुझे मुझे नहीं बोलना, अब तुम मुझे बताओ फटाफट, एक एटम का 56 AMU होगा तो टेन पावर ट्वेंटी का क्या होगा? तो ten power twenty into fifty six इतना AMU, और हम इसको क्या लिखेंगे? 56 into ten raise power twenty into one point six six into ten power minus twenty four इतने ग्राम हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग ten power twenty atoms of iron का मास भी निकाल सकते हैं। बिल्कुल बेसिक सी चीज, बिल्कुल सिंपल। तो मुझे लगता है atomic mass and relative atomic mass बिल्कुल कंसेप्ट हमारा क्लियर हो गया। अब देखिए हमारे पास यहां पर मोल, एक शब्द आता है मोल। मोल, मोल, जैसे हम लोग यूज करते हैं डजन, डजन का मतलब 12 होता है, उसी प्रकार से Chemistry में हम लोग यूज करते हैं मोल। मोल क्या होता है? Total number of carbon atoms, इसकी वैल्यू क्या होती है? It is equals to total number of carbon atoms present in 12 gram of C12। ठीक है, तो total number of carbon atoms present in 12 gram of C12। Is that clear? तो दिस, ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा मोल हो गया। अब देखिए हमारे पास कैलकुलेशंस कैसे होंगी मुझे बताइए। Mass of one atom of carbon तो कितना होता है? 1.99 into ten power minus twenty three gram. तो therefore total number of atoms of carbon in, एक मिनट, in 12 ग्राम ऑफ C12, तो कैसे निकालूंगा भाई? एक एटम का मास हमें दिया हुआ है तो टोटल का निकालना है, तो क्या करूंगा? 12 डिवाइड बाय 1.99 into ten power minus twenty three, इतने एटम हमारे हो जाएंगे। मुझे लगता है ये बिल्कुल ना मेरे बैक साइड आ गया, तो इसको हम एक काम करते हैं नेक्स्ट पेज पर कॉपी करके ले जाते हैं। कॉपी और ये हो गया पेस्ट। ठीक है, अब देखिए यहां पर mass of one atom of carbon, ये तो हमने बताया था, मास स्पेक्ट्रोमीटर से कैलकुलेट किया, तो total number of atoms of carbon in 12 gram of C12, ठीक है, तो कितने होंगे? 12 डिवाइड बाय 1.99 into ten power minus twenty three. जब इसको सॉल्व करेंगे ना, it is found to be 6.022 into ten is power 23, और इतने पार्टिकल्स पर मोल। मतलब मोल का मतलब क्या होता है? पार्टिकल्स पर मोल मतलब कितने, मोल का मतलब एवोगैड्रो कांस्टेंट, यानी कि ये वाली वैल्यू।
एवोगैड्रो कांस्टेंट, और इसको हम लोग एन ए से लिखेंगे। ठीक है, अब मुझे एक बात बताइए, यहां पर मैंने EMU पढ़ाया था, EMU का मतलब क्या हुआ था? EMU का मतलब हुआ था हमारे पास one point nine nine into ten power minus twenty three divide by twelve, yes. और एन नॉट पढ़ाया था तो एन नॉट का वैल्यू क्या हो गया था? Twelve upon one point nine nine into ten power minus twenty three. तो ये मेरा EMU हो गया और ये मेरा एन नॉट हो गया। अगर मैं यूनिट कंसीडर ना करूं तो सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए N naught is equals to one upon EMU। ठीक है, तो एवोगैड्रो कांस्टेंट के यूनिट क्या होते हैं वो जरूर याद रखने हैं, पार्टिकल्स पर मोल। तो these are the particles per mole, तो these are the unit of Avogadro constant. ठीक है, तो सभी स्टूडेंट्स को मोल के बारे में पता लग गया है। ठीक है, मोल क्या होता है? Total number of carbon atom present in 12 gram of carbon, कौन सा आइसोटोप? C12 आइसोटोप। तो ये C12 आइसोटोप की मैं बात कर रहा हूं। ठीक है, अब आइए हम लोग यहां पर एक डिस्कस करते हैं एक बड़ी सिंपल सी चीज। मुझे बताइए, mass of one atom of sodium, ठीक है, तो mass of one atom of sodium, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? What we call it? This is called atomic mass. तो mass of one atom of sodium कितना हो गया? 23 EMU। यही हुआ ना, 23 EMU हुआ ना। ठीक है, तो mass of one mole atom of sodium, तो 23, अब देखो 23 EMU into, अब यहां पर 1 मोल है ना, तो इनको क्या करेंगे? एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, 23 EMU into N naught. ठीक है, तो 20, यहां पर mass of one atom of sodium कितना हो गया? 23 EMU। तो mass of one mole atom of sodium कितना हो गया? 23 EMU into N naught. ठीक है, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो हम इसको यहां पर सॉल्व करते हैं, 23 EMU का मतलब वैल्यू पुट करो आराम से 1.66 into ten power minus twenty four इतने इंटू एवोगैड्रो कांस्टेंट की value 6.022 into ten raise power twenty three. अब बेटा मुझे ये बताइए 1.66 into ten power minus twenty four इसके यूनिट क्या है? Gram. And 6.022 into ten power twenty three इसके यूनिट क्या है? दैट इज पर मोल। तो हमारे पास mass of one mole of atom कितना होगा? It will be equals to 23 gram per mole. तो ये क्या हो गया बोलो? 23 ग्राम पर मोल। तो these are the Mass of one mole atom. और वन मोल एटम के मास को हम लोग क्या बोलते हैं? Gram atomic mass. तो क्या हो गया? Gram atomic mass. तीन चीजें तुम्हारे सामने आ गई हैं। पहले नंबर पर एटॉमिक मास, दूसरा रिलेटिव एटॉमिक मास, तीसरा ग्राम एटॉमिक मास। तो मुझे लगता है अच्छे से याद हो गया है। तो अगर मैं यहां पर सोडियम लिखता हूं, मैंने किसी बच्चे को लिख कर दिया कि भैया ये मैंने 23 किया है, तो आप क्या बोलोगे? 23 is our relative atomic mass, ठीक है। फिर मैंने बोला कि भैया मैंने 23 AMU लिखा है, तो ये क्या हो गया? बोलो ये है हमारा एटॉमिक मास। और फिर मैंने बोला 23 ग्राम पर मोल लिखा है, तो this is called gram atomic mass, ठीक है। कई बच्चे बोलते हैं कि भाई क्वेश्चन पूछा जाता है ग्राम एटॉमिक मास क्या होता है, तो ग्राम एटॉमिक मास का मतलब atomic mass expressed in gram. No, ये गलत है, ये जनरल बोल देते हैं, पर एग्जैक्ट क्या है कि एटॉमिक मास और ग्राम एटॉमिक मास में डिफरेंस क्या है। एक एटम के मास को एटॉमिक मास बोलोगे और एक मोल एटम के मास को क्या बोलोगे? Gram atomic mass. This is very important. Okay, आइए अब हम लोग यहां पर डिस्कस करते हैं। सोडियम मैं नॉर्मली ले लेता हूं, अब सोडियम नहीं लेंगे आज, मैग्नीशियम लेकर चलेंगे। यहां पर हम लोग ये मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का कितना हो गया? 24। तो ये 24 लिखा हुआ है, तो 24 क्या हो गया? This is our relative atomic mass. तो हमारे पास मैग्नीशियम का एक क्या हो गया? मास ऑफ वन एटम, और यहां पर हमने लिखा mass of one mole atom, ठीक है। तो मास ऑफ वन एटम, अब सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए एक एटम का मास, तो इसको क्या बोलते हैं? This is called atomic mass. और mass of one mole atom, तो ये क्या हो गया? बोलो, this is our gram atomic mass. ये हमारा ग्राम एटॉमिक मास है और ये क्या हो गया? एटॉमिक मास। अगर मैं एटॉमिक मास की बात करूंगा तो हमारे पास मैग्नीशियम का एटॉमिक मास कितना हो गया? 24 AMU, ठीक है। क्या मैं 24 AMU लिख सकता हूं? तो चाहे तो 24 AMU लिख दो या फिर 24 AMU पर एटम लिख दो। इसको क्या कर सकते हैं? 24 into one point six six into ten is power minus twenty four gram.
क्लियर? और हमारे पास 24 into one point six six into ten raise to the power minus twenty seven kilogram and 24 into one point nine nine into ten raise to the power minus twenty three divide by twelve. आप ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर आपको जरूर देगा जिसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है, ठीक है। अब देखिए mass of one mole atom, तो mass of one mole atom कैसे निकालोगे? It will be equal to 24, यहां पर 24 लिखा, अब इंटू यहां पर 1.66 into ten power minus twenty twenty four, मैं जल्दबाजी में गलती कर देता हूं, into one point, sorry, into Avogadro constant यानी कि 6.022 इंटू टेन पावर ट्वेंटी थ्री। इसके यूनिट क्या है? ग्राम। इसके यूनिट क्या है? पर मोल। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाली चीज और ये वाली चीज कैंसिल हो गई। क्यों? क्योंकि ये वाली चीज क्या है, मैं फिर बोल रहा हूं ए एम यू, और ये वाली चीज क्या है, एन नॉट. तो N naught and E M U को मल्टीप्लाई करके आंसर क्या आता है, 1। ठीक है, तो हम लोग क्या लिखेंगे यहां पर, it will be equals to 24 gram per mole. तो 24 gram per mole, this is the, this is our gram atomic mass. और बेटा ग्राम एटॉमिक मास को हम लोग मोलर मास भी बोलते हैं, तो ये molar mass of an atom, तो किसी भी एटम का मोलर मास। क्लियर है? अब देखिए अगर हमें मोल कैलकुलेट करने हैं तो मोल, मोल कैलकुलेट करने का वैसे तो कई तरीके हैं, पर एक सिंपल, ये मैंने मोल लिखा, मोल कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, given mass upon given mass upon molar mass. तो ये मोल कैलकुलेट करने का तरीका है। तो दिस इज द, ये कैलकुलेट हम लोग इसको, ठीक है। अगर एटम की बात कर रहे हैं तो एटम के केस में मोलर मास की जगह क्या होगा, ग्राम एटॉमिक मास। आगे मैं मॉलिक्यूल के बारे में पढ़ाता हूं तो वहां पर gram molecular mass. I hope सभी स्टूडेंट को इतना तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब आप कोई भी, कोई भी क्वेश्चन बनाने से पहले अगर यहां पर एक छोटा सा फार्मूला याद रखो, किसी भी चीज का ग्राम एटॉमिक मास, जो भी एटम का ग्राम एटॉमिक मास होगा, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, what we call it, molar mass, वो किसके इक्वल होता है, that will be equal to 1 gram atom. वो हमारा 1 ग्राम एटम के इक्वल होगा। 1 gram atom will be equal to वन mole atom, मतलब वो किसका मास है, एक मोल एटम का मास, और that will be equals to Avogadro number of atoms, तो वो एवोगैड्रो नंबर ऑफ atoms के इक्वल होगा। ठीक है, अब देखिए मैं एक बार फिर से बताता हूं, ग्राम एटॉमिक मास मतलब 1 gram atom, mass of 1 gram atom, mass of 1 mole atom, mass of Avogadro number of atoms. ये पॉइंट हमें याद रखना है। ठीक है, तो यहां पर अगर मैं बात करूंगा, अगर मैं मैग्नीशियम की बात करूं या सोडियम की बात करूंगा, तो भाई मान लो मैंने सोडियम लिया तो सोडियम का कितना हो गया 23 ग्राम, ग्राम एटॉमिक मास तो 23 ग्राम ही है ना, तो ये किसके इक्वल हो गया, it will be equals to 1 gram atom of sodium will be equals to 1 mole sodium atom will be equals to Avogadro number of sodium atom and not sodium atoms. I hope सभी स्टूडेंट को ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया। ठीक है, तो हमारे पास 23 ग्राम जो मेरा सोडियम है, 1 gram atom of sodium, 1 mole sodium atom and Avogadro number of sodium atoms. तो दिस इज द केस। ये क्या हो गया हमारा ग्राम एटॉमिक मास। ठीक है, और हमने, हमें कोई भी कैलकुलेशन करने के लिए ये वाला टेबल हमें याद रखना है। अगर ये टेबल हमें याद हो गया तो हमारे पास एटम के केस में कोई भी प्रॉब्लम हमें नहीं होगी। ठीक है, अब देखिए अगर मैं मोल कैलकुलेट कर लेता हूं तो मैं बाकी चीजें भी सॉल्व कर सकता हूं। ठीक है, तो एक क्वेश्चन हम लोग यहां पर कुछ प्रैक्टिस करते हैं। Calculate mass of 2 gram atoms of magnesium, number of atoms in 4.6 gram of sodium, number of moles in 5.6 gram of aluminium, mass of 10 raised power 23 atoms of सिल्वर, ठीक है। अब देखिए हमारे पास 2 gram atoms, read the question carefully, आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। मास ऑफ 2 ग्राम atoms, तो ग्राम एटम इकट्ठा दिया है, एक बार पीछे चलते हैं, आप सभी को पता है ग्राम एटम का मतलब मोल एटम, तो बेसिकली उसने 2 ग्राम एटम नहीं बोला, उसने 2 मोल बोला है। तो यहां पर क्या हो गया, हमारे पास 2 ग्राम एटम की जगह हम लोग क्या बोलेंगे, 2 मोल। तो ये मैग्नीशियम का 24 होता है, तो भाई मुझे बताइए एक मोल मैग्नीशियम का मास कितना होता है, 24 ग्राम, तो 2 मोल का कितना होगा, 24 इंटू 2, तो आंसर विल बी 48 ग्राम। तो पहले का आंसर हमारा 48 ग्राम हो जाएगा, ठीक है। 2 एटम और ग्राम एटम दोनों में फर्क है, ठीक है, याद रखोगे। तो अगर यहां पर अगर मान लो मैं अगर प्रैक्टिस के लिए बोलूं कि भैया 2 atoms अगर होता तो आप क्या बोलते, यहां पर इसका जवाब होता 48 AMU, फिर 48 AMU होता। ग्राम एटम मतलब mole atom. Number of atoms in 4.6 gram of sodium, अगर 4.6 ग्राम ऑफ सोडियम में नंबर ऑफ atoms निकालने हैं तो कुछ भी करने से पहले आप क्या करोगे, यहां पर उसके मोल्स निकालने की कोशिश करोगे। तो सोडियम का कितना होता है, 23, तो यहां पर मोल, मोल कैसे निकालते हैं, given mass divide by molar mass, तो 23, मोलर मास कितना हो गया, ग्राम पर मोल और ये ग्राम, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे, ये ग्राम ग्राम कैंसिल, यहां पर कितना हो गया, it will be equals to 0.2 mole, तो ये 0.2 मोल हो गया। तो अब 0.2 मोल तो हो गया, अब नंबर ऑफ atoms, अब मुझे बताइए एक मोल में कितने एटम होते हैं, एक मोल में तो एन नॉट एटम होते हैं, तो 0.2 मोल में कितने होंगे, तो 0.2 मोल में हमारे पास atoms कितने आ जाएंगे, यहां पर एक मिनट कलर चेंज कर दे थोड़ा सा, तो यहां पर atoms कितने आ गए, तो देयरफॉर atoms, हाँ जी, it will be equals to 0.2 into N naught atoms, तो 0.2 into N naught atoms, this will be the case, ठीक है। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं। मोल के क्वेश्चंस में तो सिली मिस्टेक्स ही होती हैं, अगर ये टॉपिक अच्छे से समझ लोगे तो ये मिस्टेक्स भी कम हो जाएंगी। Number of moles in 5.6 gram of aluminium, अब मुझे तो लगता है ये कोई भी बना सकता है, तो आप क्या करोगे, mole it will be equals to 5.6 divide by 27, ठीक है। तो हम यहां पर कुछ आ जाएगा 0.21, अप्रोक्सीमेटली 0.21 इतने मोल आ गए।
ठीक है, दीज आर द मोल। तो इतने मोल्स हमारे आ गए। Mass of ten power 23 atoms of silver, तो आई होप सभी स्टूडेंट को ये तो क्लियर हो गया। टेन पावर 23 है तो 108 इंटू टेन रेज पावर 23, ये हमारा ए एम यू हो गया। तो हमारे पास क्या हो गया, अब इसको ए एम यू को कन्वर्ट करना है, जैसे मर्जी कन्वर्ट करते जाइए। तो मैं नीचे कन्वर्ट करके लिख देता हूँ 108 into ten power 23 into 6 into ten raise power, sorry into एक minute, into 1.66 into ten raise power minus twenty four और ये ग्राम, इतने ग्राम। ठीक है, तो ये हमारा mass of ten power 23 atoms of silver हो गया। ठीक है, अब now you are very much familiar with the relative atomic mass, gram atomic mass. You are now able to distinguish between gram atom, 1 gram atom and 1 atom. मतलब समझ गए ना, 1 ग्राम एटम ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मोल क्लियर हो गया तो मोल का वैल्यू एवोगैड्रो कांस्टेंट, एवोगैड्रो कांस्टेंट के यूनिट होते हैं पार्टिकल्स पर मोल। ठीक है, दीज आर द यूनिट्स। ओके, अब देखिए हमारे पास यहां पर अगली चीज है मॉलिक्यूलर मास। तो मॉलिक्यूलर मास भी बिल्कुल वैसी होगा, mass of one molecule one twelfth mass of C twelve atom, तो one twelfth mass of C twelve atom ये हो गया। ठीक है, तो mass of one molecule and one twelfth mass of C twelve atom. अब यहां पर क्योंकि हम रेशो में ले रहे हैं तो इसीलिए हम लोग इसको क्या बोलेंगे, दिस इज अवर रिलेटिव। अब one twelfth mass of C twelve atom सभी को पता है, this one will be equals to A M U, और मास ऑफ वन मॉलिक्यूल ये क्या हो गया, this is our molecular mass. तो अब हम लोग क्या कहेंगे, यहां पर जो हमारा मॉलिक्यूलर मास होगा वो क्या हो गया, relative molecular mass into AMU. तो molecular mass, relative molecular mass into AMU, ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब देखो बेटा, हमारे पास यहां पर जैसे एच टू एस ओ फोर है, अब एच टू एस ओ फोर मॉलिक्यूल का मास कैसे निकालते हैं? कॉन्सेप्ट बॉक्स mole concept का इस लिंक पर अवेलेबल है, तो वहाँ से भी आप चेक कर सकते हो। मतलब ये जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पर कॉन्सेप्ट बॉक्स में भी मैंने इसमें डिटेल में बताया हुआ है। तो एच टू एस ओ फोर का मास टू प्लस सल्फर का थर्टी टू प्लस ऑक्सीजन का सिक्सटी फोर, तो टोटल कितना हो गया नाइन्टी एट, तो ये नाइन्टी एट हो गया। अब एच टू एस ओ फोर का नाइन्टी एट हो गया। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ नाइन्टी एट ओनली, बस नाइन्टी एट, तो इसका मतलब क्या होगा, this is called relative molecular mass. और अगर मैंने लिख दिया नाइन्टी एट यू, तो दिस इज, ये वाली चीज क्या हो गई, this is our molecular mass. अब नाइन्टी एट यू मतलब नाइन्टी एट ए एम यू, ठीक है। आई होप सभी स्टूडेंट्स को इतना तो क्लियर हो गया है। अब देखिए हमारे पास यहां पर एच टू एस ओ फोर लेते हैं जिसका नाइन्टी एट रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास है। Mass of one molecule, mass of one mole molecule, mass of one molecule and mass of one mole molecule. अब मुझे बताइए एक मॉलिक्यूल का मास क्या होता है? एक मॉलिक्यूल का मास, तो एक मॉलिक्यूल का मास सभी को पता होना चाहिए, this is called molecular mass. अब मॉलिक्यूलर मास कितना होगा? It will be equals to, या तो मैं नाइन्टी एट ए एम यू लिखता हूँ, नाइन्टी एट ए एम यू कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलो नहीं है तो फिर नाइन्टी एट यू भी लिख सकता हूं, और क्या लिख सकता हूं, ninety eight into one point six six into ten power minus twenty four gram, और क्या लिख सकता हूं, ninety eight into one point nine nine into ten power minus twenty three divide by twelve gram. तो दिस इज, ये क्या चीज है हमारी, ये है एक मॉलिक्यूल का मास। एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा, तो आप प्लीज बी केयरफुल, आप जब क्वेश्चन बना रहे हैं सारी ऑप्शंस को ध्यान से चेक करें। Mass of one mole molecule, तो ये क्या होगा, ये एक मोल मॉलिक्यूल का ना, तो एक मोल मॉलिक्यूल का मास क्या होगा, तो दैट विल बी नाइन्टी एट इंटू, हाँ जी, अब आप one point six six into ten power minus twenty four तो रहेगा ही रहेगा, इंटू एवोगेड्रो नंबर, तो six point zero two two into yes ten power twenty three. अब सभी स्टूडेंट को पता होना चाहिए इसके यूनिट क्या होते हैं, इसके यूनिट ग्राम, और इसके यूनिट क्या होते हैं, इसके यूनिट होते हैं मोल।
per mole, particles per mole. तो हमारे पास यहाँ पर ये वाली वैल्यू तो दोनों कैंसिल हो गई, तो यहाँ पर क्या गया, यूनिट 98 ग्राम पर मोल। तो ये क्या है हमारा, this is our gram molecular mass, ये हमारा ग्राम मॉलिक्यूलर मास है। आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये वाला पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया है। तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास एक बार फिर बोल देते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास को हम लोग क्या बोलते हैं, मोलर मास। तो शायद ये मेरी बैक साइड आ गया है, तो मैं इसको थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ। उम्मीद है सभी स्टूडेंट्स को इतना क्लियर हो गया। तो ये वाली चीज़ क्या हो गई, this is our molar mass. अब देखिए, अगर हमने मॉलिक्यूल का, मॉलिक्यूल के केस में मोल निकालने हैं, तो mole it will be equals to molecule के केस में गिवन मास डिवाइड बाय, अब हम क्या लिखेंगे, gram molecular mass, gram molecular. तो बेटा ग्राम मॉलिक्यूलर मास को मैंने बोला है, चाहे ग्राम एटॉमिक मास है चाहे ग्राम मॉलिक्यूलर मास है, दोनों को प्यार से हम लोग क्या बोल सकते हैं, मोलर मास। तो that is called molar mass, ये हमारा मोलर मास हो गया। तो हम लोग मॉलिक्यूल के केस में एक शॉर्टकट याद रखने के लिए बोल देते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास कितनों का होता है, वन ग्राम मॉलिक्यूल्स का। वन ग्राम मॉलिक्यूल्स का मतलब one mole molecule, one mole molecule का मतलब एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। ठीक है, तो बेटा ये वाला टेबल आपको अच्छे से याद रखना है, इसको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो मैं इसको उसमें कर देता हूं बॉक्स में। तो this is gram molecular mass is equals to one gram molecule is equals to one mole molecule और is equals to N naught molecule. ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग एक एग्जांपल और ले लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैंने मॉलिक्यूल का केस लिया, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड ले लिया। अब मुझे पता है कार्बन डाइऑक्साइड का मास कितना होता है, 44। तो 44 gram of CO2 it will be equals to 1 gram molecule of CO2, it will be equals to 1 mole CO2 molecule और it will be equals to N naught CO2 molecule. तो हमारे पास जो ग्राम मॉलिक्यूलर मास है तो वो इस तरीके से हम लोग सॉर्ट आउट कर सकते हैं। क्लियर है? आई होप सभी स्टूडेंट अच्छे से लिखकर इसको समझकर पढ़ रहे हैं। और mole concept की खास बात है कि अगर लिखोगे नहीं तो समझोगे नहीं, तो ठीक है, तो ये वाली चीज़ है। अब एक बात और याद रखनी है, जो गैस होती है ना, अगर मैं नोबल गैसेस को छोड़ दूं तो सारी गैसेस मॉलिक्यूल की फॉर्म में होती है। तो वन मोल of any gas, कोई भी gas, that will be equals to 22.4 litre और it will be equals to 22400 ml और it will be equals to 22400 centimetre cube. Centimetre cube को हम लोग क्या बोलते हैं? सी से। तो दिस इज सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, तो इसका मतलब अगर ये गैस है तो ये सारी चीज इक्वल हो जाएगी। किसके इक्वल हो जाएगी? 22.4 लीटर। ठीक है, तो मैं एक काम करता हूं, इसको नेक्स्ट पेज पर हम लोग डिस्कस करते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई भी गैस है, एक्स वाई जेड कोई भी गैस है, ठीक है, तो गैस का जो वॉल्यूम होता है, एक मोल गैस का volume, that is called molar volume. और मोलर वॉल्यूम पता कितना होता है? 22.4 लीटर एंड यहां पर पर मोल, 22.4 लीटर पर मोल। और कब? एट एसटीपी। तो ये इतना वॉल्यूम एसटीपी पर होता है, ये एवोगैड्रोज लॉ के अकॉर्डिंगली। ठीक है, आइए कुछ क्वेश्चंस यहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं। Calculate number of molecules in 6.4 gram of SO2 gas, number of gram molecules in 9.8 gram of H2SO4, volume occupied by 2 mole NO2 gas at STP. Dear students, in the question it is mandatory that STP लिखा हो, ठीक है, बट कई बार NEET में ऐसा हो सकता है कि वहां पर कुछ कंडीशन ना दी गई हो, तो when nothing is given STP consider करके चले। और एक बात और याद रखना, एसटीपी एंड एनटीपी पहले अलग-अलग होता था, आजकल एसटीपी एंड एनटीपी हम लोग Chemistry के अंदर सेम कंसीडर करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन में एनटीपी या एसटीपी दोनों को सेम कंसीडर किया जाता है। आइए अब देखो हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, number of molecules in 6.4 gram of SO2 gas. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर इसका मास हमें पता है, इसका मोलर मास कितना होता है, 64 ग्राम पर मोल। ठीक है, तो ये मेरा मोलर मास होता है। SO2 का मोलर मास कैसे निकाला भाई, सल्फर का 32, ऑक्सीजन का 32, भाई दो ऑक्सीजन है तो 32, 32 प्लस 32 कितना हो गया 64, तो 64 ग्राम पर मोल। तो हमारे पास नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हो गए, 6.4 डिवाइड बाय 64, पहले मोल निकाल लो तो 0.1 मोल आ गए। क्या 0.1 मोल आए?
हेलो, तो देयरफॉर हमारे पास मॉलिक्यूल्स कितने हो गए, तो मॉलिक्यूल्स हो गए हमारे 0.1 इंटू एन नॉट। तो these are the molecule 0.1 into N naught. ये है हमारे 6.4 ग्राम SO2 गैस में कितने मॉलिक्यूल होंगे। बेटा अगला क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा फिर मैं हमेशा कहता हूं बच्चे गलती, छोटी सी गलती बस क्या होती है, क्वेश्चन पढ़ने में गलती होती है, ठीक है। तो क्वेश्चन को ढंग से पढ़िए। यहां पर ग्राम मॉलिक्यूल्स है, तो ग्राम मॉलिक्यूल का मतलब मोल ही निकालने हैं, तो यार सीधा मोल निकालो ना, तो क्या करना है, it will be equals to 9.8 divide by 98, तो ये क्या हो गया 0.1 मोल। तो जितने मेरे मोल होंगे उतने मेरे ग्राम मॉलिक्यूल, तो 0.1 ग्राम मॉलिक्यूल, तो ये 0.1 ग्राम मॉलिक्यूल। नेक्स्ट है हमारे पास volume occupied by 2 mole NO2 gas. तो भाई मुझे एक बात बताओ, एसटीपी पर तो एक मोल NO2 गैस का कितना होता है 22.4 लीटर, तो 2 मोल NO2 गैस का कितना हो गया 2 इंटू 22.4, तो आंसर विल बी 44.8 लीटर। तो ये वाला पॉइंट याद रखना है, ओके। आइए अब हम कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला question, calculate number 1, number of molecules in 2.24 litre CO2 gas at STP. Second, number of moles of NO2 gas in 4.48 liter at STP. Third, number of molecules in 1 ml of gas, कौन सी गैस, SO2 गैस ले लेते हो, SO2 गैस, चलो 1 ml of SO2 gas at STP, ठीक है। तो आइए अब हम इन तीनों को अच्छे तरीके से यहाँ पर समझते हैं, ठीक है। सबसे पहले first question, number of molecules in 2.24 litre of CO2 gas at STP। तो यहाँ पर क्या हो गया, क्या यहाँ पर मोल होंगे, तो मोल का मतलब 2.24 डिवाइड बाय 22.4, तो कितना हो गया 0.1 मोल, तो ये मेरा 0.1 मोल हो गया। तो therefore, therefore number of मॉलिक्यूल्स, तो कितने होंगे? 0.1 इंटू एन नॉट। तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हो गए? 0.1 इंटू एन नॉट। ठीक है, अब देखो number of moles of NO2 gas in 4.48 litre, भाई एसटीपी पर है 22.4 लीटर तो एक मोल के इक्वल होता है, तो भाई जल्दी जल्दी मोल निकाल दो। क्या करोगे? Mole will be equals to 4.48 divide by 22.4, तो ये कितना हो गया? Answer will be 0.2 mole. Mole पूछा गया तो भी 0.2 मोल, यानी कि 0.2 मोल मॉलिक्यूल या फिर 0.2 ग्राम मॉलिक्यूल, तो both are same thing. I hope सभी स्टूडेंट इसको अच्छे से समझ रहे हैं। Number of molecules in 1 ml of SO2 gas, तो 1 ml SO2 gas में हमारे पास कितने मॉलिक्यूल्स हैं? Number of molecules at STP, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। मुझे एक बात बताइए, क्या हमारे पास 22400 ml इसका मतलब 1 मोल होता है? होता है या नहीं होता है? तो अगर 22400 ml अगर 1 मोल के इक्वल होता है तो 22400 ml में कितने मॉलिक्यूल होंगे? N naught molecule at STP. तो 1 ml में कितने होंगे? It will be equal to N naught divide by 22400, इतने हमारे मॉलिक्यूल होंगे। और बेटा इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं? This is called Loschmidt number. ये क्या हो गया हमारा, बोलो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? This is called Loschmidt number. तो ये मेरा लॉशमिट नंबर है। किसी भी गैस के एक एम एल वॉल्यूम एसटीपी पर जितने भी उसके अंदर मॉलिक्यूल होंगे that is called its Loschmidt number. समझ गए? तो लॉशमिट नंबर की वैल्यू क्या हो गई? N naught divide by 22400। I hope यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर हो गया है। ठीक है, अब देखिए मुझे बताइए, मास ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है? तो शायद 9.1 into ten power minus twenty eight gram, gram में तो इतना ही होगा, और किलोग्राम में कितना होगा? 9.1 into ten power minus thirty one kilogram. तो mass of one mole electron, तो ये कितना होगा? 9.1 into ten power minus twenty eight into, हाँ जी, 6.022 into ten power twenty three. तो हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर विल बी 0.55 मिलीग्राम। तो ये शॉर्टकट याद रखना, एक मोल इलेक्ट्रॉनों का मास कितना होता है? That is 0.55 milligram. Next, charge on, charge on one electron, तो charge on one electron 1.602 into ten power minus nineteen coulomb. तो charge on वन मोल इलेक्ट्रॉन, तो कितना हो गया one point six zero two into ten power minus nineteen into six point zero two two into ten power twenty three, इतने कूलम। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे nine six five double zero coulomb, तो that will be equals to one faraday. ठीक है, तो एक मोल इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यानी कि ये क्या हो गया वन फैराडे। कितना चार्ज एक मोल पर कितना चार्ज होगा वन फैराडे। सभी को पता है चार्ज पॉजिटिव में भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, हाँ या ना? तो भाई कुछ भी नहीं करना। मान लो अगर मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं कि भैया मेरे पास one mole Na positive ion है, तो आप क्या बोलोगे? एक मोल Na पॉजिटिव आयन है तो Na पर एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, एम आई राइट? तो एक मोल पर क्या हो गया एक मोल पॉजिटिव चार्ज, यानी कि कितना चार्ज वन फैराडे। सिमिलरली अगर मैं यहां पर एक मोल Cl नेगेटिव आयन की बात करूंगा तो एक मोल Cl नेगेटिव आयन, तो यहां पर Cl नेगेटिव आयन, अब एक, एक Cl नेगेटिव आयन पर एक नेगेटिव चार्ज है, तो एक मोल Cl नेगेटिव आयन पर कितना होगा that is again one faraday. This is very important, ये पॉइंट याद रखने हैं। ठीक है, तो जैसे मैं कुछ एग्जांपल एक और डिस्कस करता हूं। मान लीजिए मेरे पास है zero point two mole calcium ion, अब इस पर चार्ज निकालना है, या फिर zero point one mole carbonate ion, या फिर एक और एग्जांपल ले लेता हूं zero point three mole nitrate ion, ठीक है, या फिर zero point four mole phosphate ion. तो आइए फटाफट चार्ज फैराडे में भी निकालते हैं और कूलम में भी निकालते हैं। आइए मुझे मेरी हेल्प कीजिए। कैल्शियम आयन, अब कैल्शियम आयन है टू पॉजिटिव है, एक मोल कैल्शियम आयन पर कितना चार्ज है टू पॉजिटिव। टू पॉजिटिव का मतलब, टू पॉजिटिव का मतलब क्या हो गया जी टू यूनिट पॉजिटिव चार्ज, तो एक मोल पर टू यूनिट मतलब टू फैराडे, तो जीरो पॉइंट टू मोल पर कितना होगा zero point two into two faraday, it will be equals to zero point four faraday. और इसको कूलम में कन्वर्ट करना है तो कुछ भी नहीं करना, zero point four into nine six five double zero coulomb. Similarly zero point one mole carbonate ion पर कितना होगा zero point one into two faraday, यानी कि zero point two faraday, and it will be equals to zero point two into nine six five double zero coulomb. Zero point three mole nitrate ion, तो भाई एक मोल नाइट्रेट आयन पर एक फैराडे, तो zero point three into one faraday और it will be equals to zero point three faraday, तो यानी कि zero point three into nine six five double zero coulomb. And zero point four mole phosphate में, फास्फेट में तो zero point four into three faraday, answer will be one point two faraday और it will be equals to one point two into nine six five double zero coulomb. तो this is the case. I hope सभी स्टूडेंट को ये वाला पॉइंट अच्छे से समझ आ गया। This one two three and four, this is the case.
ठीक है, आइए अब आगे चलते हैं। कंसीडर द एग्जांपल ऑफ, सबसे पहले एवोगैड्रो कांस्टेंट मुझे बताइए, एन ए, एन ए या फिर एन नॉट। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, six point zero two two into ten raise to power twenty three, इतने पार्टिकल्स पर मोल होंगे। ठीक है, इतने पार्टिकल्स पर मोल होंगे। अब एक एग्जांपल कंसीडर कीजिए, मान लीजिए मेरे पास एक कार है। अब उस कार के पास, उस कार में कितने टायर होते हैं? अगर मैं स्टिपनी को छोड़ दूं तो हमारे पास चार टायर होते हैं। ठीक है, तो एक कार में चार टायर्स है, यानी कि एक कार में फोर टायर है, तो टेन कार्स में कितने टायर्स होंगे? तो definitely ten into four forty. Similarly एक कार में एक स्टेयरिंग है, तो टेन कार्स में कितने होंगे? टेन स्टेयरिंग होंगे। इसका मतलब कार के आगे जो भी नंबर लगता जाएगा उसी के अकॉर्डिंगली हमारे जो भी उसके, उसके जो पार्ट्स है उनको भी उससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, अब एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग एच टू एस ओ फोर की। ठीक है, तो एच टू एस ओ फोर, अब एच टू एस ओ फोर का मॉलिक्यूल है, तो एच टू एस ओ फोर के जो मॉलिक्यूल है तो इसमें क्या होता है हमारे पास, यहां पर ये एच टू एस ओ फोर है, तो इसका अगर मैं एक मॉलिक्यूल लेता हूं, वन मॉलिक्यूल, तो इसमें क्या है हमारे पास हाइड्रोजन एटम है, तो हम क्या लिखेंगे, two atoms of hydrogen, one atom of sulphur and four atom of oxygen. I hope ये क्लियर हो गया। भाई यहां पर हमने मॉलिक्यूल शब्द यूज किया है, we are using the molecule, but अगर मैं मॉलिक्यूल ना यूज करूं, अगर मैं मोल यूज करता, अगर मैं ये बोलता कि one mole H two S O four molecule, तो it will be equals to, अब देखो यहां पर हमने मोल लिख दिया है, तो इसका मतलब अंदर वाली सारी चीजों पर मोल से मल्टीप्लिकेशन होगा। यहां पर क्या हो गया, टू मोल हाइड्रोजन एटम, यहां पर क्या हो गया, one mole sulphur atom, and यहां पर क्या हो गया, फोर मोल ऑक्सीजन एटम, तो ये मेरा फोर मोल ऑक्सीजन एटम हो गया। क्लियर? आई होप सभी स्टूडेंट को इतना तो क्लियर हो गया है। अगर यहां पर वन मोल की जगह टू मोल कर देता मैं, टू मोल, तो इसका मतलब फिर यहां पर सब कुछ टू से मल्टीप्लाई हो जाता। ठीक है, तो यहां पर four mole hydrogen atom, two mole sulphur atom and eight mole oxygen atom. I hope सभी स्टूडेंट को ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया। क्लियर? तो ये मेरा एच टू एस ओ फोर मॉलिक्यूल है, तो इस तरीके से हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे, इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। अब देखिए एक एग्जांपल लेते हैं। यहां पर अगर मैं वन मोल ओ टू मॉलिक्यूल लिखता हूं, तो वन मोल O2 molecule, इसका मतलब क्या हो गया, टू मोल ऑक्सीजन एटम। तो one mole O2 molecule it will be equals to two mole oxygen atom. Clear? क्या ये पॉइंट समझ आया? क्यों? क्योंकि हमारे पास एक ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल में दो ऑक्सीजन के एटम है, तो एक मोल यहां पर एक मोल है, तो एक मोल O2 molecule है, तो क्या ऐसे लिख सकते हैं, one gram molecule of O2 and it will be equals to two gram atom of oxygen. तो टू ग्राम एटम ऑफ ऑक्सीजन, तो one gram molecule of O2 will be equals to two gram atom of oxygen. ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। अब देखो जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, calculate number of carbon atoms in 4.4 gram of CO2 gas. Read the question carefully. उन्होंने क्या पूछा है यहां पर, carbon atom, number of carbon atoms in 4.4 gram of CO2 gas. तो यहां पर सोल्यूशन क्या हो गया, यहां पर मोल, मोल कितना हो गया 4.4 डिवाइड बाय 44, तो 0.1 मोल। तो 0.1 मोल किसके हो गए, क्या 0.1 मोल कार्बन डाइऑक्साइड के हो गए? अब मुझे एक बात बताइए, अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड को यहां पर लिखूं तो मुझे ये बताइए, एक मॉलिक्यूल कार्बन डाइऑक्साइड के एक मॉलिक्यूल में कितने कार्बन के एटम है, एक कार्बन का एटम है, ठीक है, तो 0.1 मोल में कितने होंगे? क्लियर, सॉल्व हो गया। तो कैसे लिखेंगे, तो हमारे पास 0.1 mole carbon dioxide molecule have carbon atom contain या कंटेन कार्बन एटम, तो कितने होंगे, तो दैट विल बी 0.1 मोल। तो 0.1 मोल का मतलब क्या हो गया, 0.1 इंटू एन नॉट। तो दिस इज द केस। बेटा NEET में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो प्लीज बी केयरफुल कि क्वेश्चन में मॉलिक्यूल पूछा है या एटम पूछा है, ठीक है, टोटल मॉलिक्यूल पूछा है या टोटल एटम पूछा है। आइए मैं और एग्जांपल करवाता हूं। यहां पर अगर मैं मान लीजिए वन मोल SO3 गैस का लेता हूं, ठीक है, मेरे पास वन मोल SO3 गैस है, तो अब मैं इसके बारे में क्या क्या बता सकता हूं। वन मोल SO3 गैस का मतलब one gram molecule of SO3, ठीक है, क्योंकि मोल मॉलिक्यूल है। अच्छा, इसमें क्या लिखूंगा, एन नॉट molecule of SO3, तो दूसरा क्या हो गया, N naught molecule of SO3। तीसरा, हमारे पास इस SO3 के अंदर कितने सल्फर एटम है? अगर SO3 का एक मॉलिक्यूल होता तो एक सल्फर का एटम है, तो एक मोल SO3 में कितने होंगे? तो that will be 1 mole sulphur atom, और क्या लिखूंगा मैं, 3 मोल ऑक्सीजन एटम, और क्या लिख सकते हैं, 1 gram atom of sulphur, 3 gram atom of oxygen. अब 1 मोल सल्फर एटम है तो इसका मतलब यहां पर N नॉट सल्फर एटम, और 3 मोल ऑक्सीजन एटम है मतलब 3 into N naught oxygen atom. Clear? तो आई होप सभी स्टूडेंट को इतना तो समझ आ गया। आइए एक क्वेश्चन इसी के बेसिस पर और करते हैं discuss. Calculate total number of molecules and total number of atoms in 20 gram of SO3 molecule. अब क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, total number of molecules and total number of atoms, तो इसका सोल्यूशन क्या हो गया? यहां पर हमारे पास सबसे पहले मोल, SO3 के मोल कितने होंगे, तो that will be equal to 20 divide by 80, तो आंसर विल बी 0.25 मोल। तो क्या ये 0.25 मोल होंगे? सबसे पहला काम मोल निकालना है, तो therefore number of SO3 molecule it will be 0.25 into N naught. तो ये हमारा क्या हो गया, number of molecule 0.25 into N naught. अच्छा, अब मुझे एक बात बताइए, SO3 के अंदर एटम पूछा है उसने, ये तो कहा नहीं कि सल्फर के एटम बताओ या ऑक्सीजन, उसने बोला है टोटल एटम। तो टोटल एटम कितने हैं हमारे पास, 4 एटम। तो therefore total number of atoms, अब एक मॉलिक्यूल में 4 एटम है, क्या एक मॉलिक्यूल में 4 एटम है? तो भैया 0.25 मोल में कितने एटम होंगे, तो आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, 0.25 into 4 into N naught, तो answer will be N naught atoms.
ठीक है, ये क्वेश्चन ओके। <clears throat> अब देखिए एक और एग्जांपल यहां पर डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है calculate total number of oxygen atoms in 9.6 gram of SO4 2 negative ion. तो total number of oxygen atoms पूछा गया है 9.6 ग्राम ऑफ SO4 2 negative ion. अब इसका सोल्यूशन क्या है? सबसे पहले पहला काम, ये मेरा SO4 2 negative ion है, तो सभी स्टूडेंट को इसका मास निकालना है। तो कैसे? सल्फर का 32, ऑक्सीजन का 16 इंटू फोर, तो बेटा इसका जो मास होता है वो हमारा 96 ग्राम पर मोल। ठीक है, ये आयन का मास है। अच्छा, कई बच्चे कहते हैं सर टू नेगेटिव, तो ये टू नेगेटिव के कारण कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन नेगेटिव हो, टू नेगेटिव हो, थ्री नेगेटिव हो, अरे इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल होता है। ओके, तो हमारे पास 96 ग्राम पर मोल, तो हमारे पास यहाँ मोल क्या हो गए, तो mole will be 9.6 divide by 96, answer will be 0.1 mole. तो 0.1 मोल किसके हो गए, SO4 2 negative ion के। अब 0.1 मोल SO4 2 negative ion के हो गए, तो total number of oxygen atom it will be equal to 0.1 into 4 into N naught, तो that will be equal to 0.4 into N naught. आपने यहां पर 0.1 मोल है, क्लियर है, 4 से क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि सल्फेट में 4 ऑक्सीजन है, एंड एन नॉट से क्यों, क्योंकि 0.4 मोल बनेगा, तो इसका मतलब 0.4 इंटू एन नॉट, तो ये हमारे ऑक्सीजन एटम हो गए। ऐसे क्वेश्चंस को लिखो, ये मैं वीडियो में जो भी पढ़ा रहा हूं आप इसको लिखिए, पेपर पर लिखिए और खुद से सॉल्व कीजिए, पॉज करिए, खुद से सॉल्व कीजिए और फिर आंसर को टैली करिए। ठीक है, तभी आप सीख पाए। ठीक है, अब अगला बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। सबसे पहले यहां पर उस क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले मैं कुछ बताना चाहता हूं। यह है हमारा Na पॉजिटिव आयन। ठीक है, अब Na पॉजिटिव आयन है तो Na पॉजिटिव आयन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है, यानी कि इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है। अब कितने इलेक्ट्रॉन है भाई? आप सभी को पता है सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है, तो 11 इलेक्ट्रॉन, तो कितने इलेक्ट्रॉन है? 10 इलेक्ट्रॉन। कितने प्रोटॉन है? 11 प्रोटॉन। एंड कितने न्यूट्रॉन है? 12 न्यूट्रॉन। क्यों? क्योंकि सोडियम का हमारे पास ऐसे होता है ना 11 सोडियम 23, तो 23 is the mass number and 11 is the atomic number.
तो 10 इलेक्ट्रॉन है, 11 प्रोटॉन है एंड 12 न्यूट्रॉन। Is that clear? अब देखिए ये मेरा Na पॉजिटिव आयन है ना, तो अगर मैं एक मोल Na पॉजिटिव आयन लेता हूं तो हमारे पास वो वही चीज आ जाएगी। ठीक है, तो यहां पर एक क्वेश्चन आता है, calculate total number of valence electron in 1.4 gram of N3 negative ion. तो N3 नेगेटिव आयन का मतलब क्या होता है? This is called azide ion. ठीक है, 1.4 ग्राम ऑफ अजाइड आयन। ठीक है, आप कैलकुलेशन इजी करना चाहते हैं तो यहां पर मैं 1.4 की जगह इजी, इजी वाला नंबर दे देता हूं 4.2 ग्राम। अब इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे? सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें मोल निकालने हैं। तो मोल कितने हो गए, तो mole will be equal to 4.2 divide by 42, तो कितने मोल आ गए? क्या हमारे पास 0.1 मोल आ गए? भाई अजाइड आयन के कितने मोल हुए? 0.1 मोल हुए, हुए ना। अब नाइट्रोजन है, अब नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो 2 5, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? 5 हो गए। भाई वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो वैलेंस शेल में प्रेजेंट है। तो अगर मैं अजाइड आयन की बात करूंगा तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक अजाइड आयन में 5 इंटू थ्री प्लस वन, तो हमारे पास कितने हो गए? दैट विल बी 16 इलेक्ट्रॉन। एक मोल में कितने इलेक्ट्रॉन हुए? एक मोल में 16 इलेक्ट्रॉन हुए। How many electrons? 16 electrons. Clear? एक मोल में 16 मोल इलेक्ट्रॉन्स, तो एक मोल में 16 मोल वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो therefore total number of valence electrons 0.1 into 16 into N naught, तो it will be equals to 1.6 into N naught. तो इतने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे। ये बिल्कुल ध्यान से समझिए, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही वाली चीज है। भाई नाइट्रोजन है, एक नाइट्रोजन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं? 5। तो अजाइड आयन में कितने नाइट्रोजन है? देयर आर 5 नाइट्रोजन, तो 5 को 3 से मल्टीप्लाई किया प्लस 1, प्लस 1 क्यों किया? क्योंकि एक नेगेटिव चार्ज है। नेगेटिव चार्ज मतलब हमारे पास टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? 16 इलेक्ट्रॉन। तो एक अजाइड आयन में 16 इलेक्ट्रॉन है, तो भाई एक मोल अजाइड आयन में कितने होंगे? 16 मोल इलेक्ट्रॉन। तो 0.1 इंटू 16 इंटू एन नॉट। तो this is the case. I hope सभी स्टूडेंट को ये क्लियर हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, हमारे पास अगर लिक्विड दिया गया है और हमें लिक्विड का वॉल्यूम दिया गया है तो हम उसका वेट कैलकुलेट करेंगे बाय यूजिंग डेंसिटी। ठीक है, अगर लिक्विड के केस में वॉल्यूम दिया गया है तो हम उसका वेट कैलकुलेट करेंगे या मास कैलकुलेट करेंगे बाय यूजिंग डेंसिटी। और अगर मेरे पास गैस है तो गैस के केस में अगर वॉल्यूम दिया गया है तो जाहिर सी बात है वो वॉल्यूम एसटीपी पर होगा, तो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं, हम लोग वहां से मोल निकाल सकते हैं। जैसे calculate total number of molecules in option 1, 1 litre H2O liquid and option 2, 1 litre H2O gas, और यहां पर एट एसटीपी। ठीक है, तो हमारे पास calculate total number of molecules in 1 litre H2O liquid and 1 litre H2O gas, और यहां पर एट एसटीपी। अब देखिए क्या यहां पर लिक्विड है, और भैया लिक्विड है तो इसका मतलब हमारे पास डेंसिटी कितनी हो गई, 1 ग्राम पर एमएल। ठीक है, तो हमारे पास यहां पर नंबर ऑफ मोल्स, तो नंबर ऑफ मोल्स कितने होंगे? नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले हम वेट कैलकुलेट करेंगे। तो वेट तो 1 लीटर है, तो 1 लीटर H2O का मतलब क्या हो गया, 1 किलोग्राम H2O। अरे हाँ या ना बोल, 1 किलोग्राम H2O, तो 1 किलोग्राम H2O का मतलब कितना हो गया, 1000 ग्राम H2O। अब हमारे पास मोल्स ऑफ H2O कितने हो गए, it will be equal to 1000 divide by 18, तो आंसर विल बी 55.5 मोल। तो ये हमारे मोल हो गए। तो इसका मतलब अगर मोल आ गए हैं तो मैं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी निकाल सकता हूं। तो therefore number of molecules it will be 55.5 into N naught. तो ये हमारे मॉलिक्यूल हो गए। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट है हमारे पास 1 लीटर H2O गैस। अब गैस दे दिया है तो वहां पर कोई डेंसिटी का फंडा मत लगाइएगा। यहां पर आपको सभी को पता है मोल निकालने का तरीका 1 upon 22.4 given volume upon molar volume. ठीक है, तो 1 लीटर अपॉन 22.4 लीटर पर मोल। तो Therefore total number of molecule it will be equals to 1 upon 22.4 into N naught. तो हमारे पास इतने मॉलिक्यूल हो जाएंगे। तो these are the molecule, तो 1 upon 22.4 into N naught, तो these are the molecule. ठीक है, तो डियर स्टूडेंट्स <clears throat> ये mole concept के क्वेश्चंस थे। ठीक है, अब एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Which of the following contain maximum number of atoms? Option 1, 1 gram of oxygen. Option 2, 1 gram of O2 and option 3, 1 gram of O3. मैं अभी फोर्थ ऑप्शन नहीं दे रहा क्योंकि अगर मैंने फोर्थ ऑप्शन दिया तो आप उसको सॉल्व करने के लिए आ, आप उसको सॉल्व नहीं करोगे, आप सीधा ही फोर्थ पर टिक कर दोगे। ठीक है, तो 1 ग्राम ऑक्सीजन, अगर मैं 1 ग्राम ऑक्सीजन की बात करूंगा तो 1 ग्राम ऑक्सीजन में क्या होगा, हमारे पास मोल निकालेंगे 1 अपॉन सिक्सटीन, क्या मोल यही होंगे ना भाई, गिवन वेट अपॉन एटॉमिक यानी कि ग्राम एटॉमिक मास यानी कि molar mass and into N naught. तो ये हमारे पहले केस में इतने atoms होंगे। 1 ग्राम O2, अब 1 ग्राम O2 है तो 1 अपॉन अब 32, ऑक्सीजन एटम निकालना है तो इंटू 2 इंटू एन नॉट, तो it will be equals to 1 by 16 into N naught atoms. And 1 gram O3 में 1 by 48 into 3 into N naught, तो it will be equals to 1 by 16 into N naught. तो दिस इज द केस, ये 1 ग्राम ऑक्सीजन, ये 1 ग्राम O2 और ये 1 ग्राम O3। ओके, तो इस तरीके से आप यहां पर सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका आंसर जो होगा वो फोर्थ आंसर होगा, same in all the case, same in all the case. आप प्लीज ध्यान में रखिए, क्वेश्चन में मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स नहीं पूछा, मैक्सिमम नंबर ऑफ atoms पूछा है। तो यहां पर O2 है तो इसीलिए मल्टीप्लाई 2 किया, एटॉमिसिटी। O3 है तो मल्टीप्लाई बाय 3 किया, तो इसीलिए सब में नंबर ऑफ atoms क्या है हमारे सेम है, तो same in all the case. तो these are same in all the case. Clear?
सो स्टूडेंट्स, आज जो हमने चैप्टर शुरू किया था इसका ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें हमने mole concept तक खत्म कर दिया है, ठीक है। तो जब हमने ये लेक्चर शुरू किया था तो उसमें हमने बोला था कि हम लोग ये ये टॉपिक डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पर हम लोगों ने mole concept तक कंप्लीट कर दिया। तो mole concept तक हमारा खत्म हो चुका है। अब अगला जो है वो हमें percentage composition, empirical formula, limiting reagent and concentration terms, ये पार्ट टू में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग टेलीग्राम का हमारा चैनल है, आप लोगों को लिंक मिल गया होगा, जिनको नहीं मिला तो स्लैश दिल्ली नोट कर लें, अनअकैडमी, ठीक है, दिल्ली अनअकैडमी, ये टेलीग्राम पर हमारा चैनल है, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। जो भी हमने लेक्चर में पढ़ाया है इसके एनोटेशन आपको पीडीएफ के रूप में वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। सेकंड, आप हर एक लेक्चर को अच्छे तरीके से देखिए और उसमें जो जो क्वेश्चन क्लास में डिस्कस किए गए हैं उनको दोबारा अपने आप सॉल्व करने की कोशिश करें। तभी फिजिकल Chemistry के अंदर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स होते हैं, only and only we will get the strong grip, और तभी हम लोग समझेंगे कि हमारी NEET की तैयारी हो रही है। और तीसरा, फाइनल चेक, अपने आप को चेक जरूर करते जाइए कि हाँ तुम्हारे कंसेप्ट इससे क्लियर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, और एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चंस जरूर बनाइए, दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो thank you students, next class में हम लोग इसका पार्ट टू करेंगे और इसको पूरा कंप्लीट हमारा, अ, some basic concept of chemistry हो जाएगा। Thank you.